Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसा कि गाइस आप सभी जानते हैं BZYCT-131 आपका सब्जेक्ट कोड है, एनिमल डाइवर्सिटी आपके बुक का नाम है एंड हम यूनिट 8, अ, क्या है हम पढ़ रहे थे। तो यूनिट 8 में हम Arthropoda के बारे में पढ़ रहे थे और Arthropoda में आज का जो टॉपिक होने वाला है वो है Uniramia. यानी इससे पहले जो हमने पढ़ा था टॉपिक वो था हमारा crutecia, और उससे, और उससे भी पहले अगर हम बात करें तो हमने chelichereta के बारे में पढ़ा था, और उससे भी पहले की बात करें, अ, तो हमने, अ, जो हमारा फर्स्ट वाला कौन था वो कौन सा था, तो जो भी है हमने लगभग लगभग चार, अ, Arthropoda के सब फाइलम्स के बारे में पढ़ लिया। एंड then आप में से अगर किसी ने पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 नहीं देखा है तो जाके प्रीवियस videos को देखें, देन तभी आपको क्या है आगे पसंद, अ, ये मतलब, अ, समझ में भी आएगा और क्या है और आप इनको पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, ठीक है। जैसे कि एपिसोड बाय एपिसोड हम सीरीज वगैरह देखते हैं ना, तो देन क्या है हमारा इंटरेस्ट बढ़ता जाता है। वैसे ही आप अगर पहले पार्ट से स्टार्ट करेंगे तो देन आपका इस चैप्टर को लेकर इंटरेस्ट बना रहेगा, ठीक है। अ, तो Arthropoda जो है आपका बिगेस्ट फाइलम है, तो थोड़ा तो टाइम लगेगा ही, और अभी भी इसके दो पार्ट में videos को मुझे लाना पड़ेगा क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है ये, ठीक है। तो देन हम बात कर लें यहाँ पे, अ, TELEGRAM Channel की, ठीक है। तो आप हमारे TELEGRAM Channel को भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, at the rate bio lecturer है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो आप वहाँ पे भी जाके हमें ज्वाइन करिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपडेट मिले या ना मिले, आपको वहाँ पे ज्वाइन करना है। अगर आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो देन मुझे भी थोड़ा बहुत अच्छा लगेगा और थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा आगे के लिए मुझे हार्ड वर्क करने के लिए, है ना। तो देन आपको भी हमारा सपोर्ट करना होगा, पूरा प्रॉपर सपोर्ट दिखाइए आप अपना, और जाके TELEGRAM Channel को सब्सक्राइब करिए। तो देन जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है आज का, अ, सब फाइलम Uniramia, ठीक है। तो Uniramia टॉपिक जो है हमारा स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को जाइए फटाफट सब्सक्राइब बटन दबा दिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दिए ताकि हमारी videos की जो नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। एंड देन लाइक आपको करना है, एंड में कर दीजिएगा जब आपको पसंद आए, और पूरा देखिएगा वीडियो अंत तक देखिए, तभी आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं बात कर रहा था सब फाइलम Uniramia की, तो देखिए Uniramia, यहाँ पे जो वर्ड है Uniramia, बाय बायरेमिया ऐसे करके हमने सुना था, है ना। तो जस्ट इसमें आपको क्या है, Uniramia में आपको क्या देखने को मिलेगा, जैसे कि बायरेमिया की बात कर लें तो बायरेमिया में एक चीज़ और था जो कि आप लोगों ने, आप लोगों को मैंने बताया नहीं था, एक टॉपिक था जो कि आपका एक्सोपोडाइट और वो क्या था प्रोटोपोडाइट और, अम, जो तीन मीनिंग थी उसके बारे में मैंने आपको बताया नहीं था। तो जस्ट मैं आपको बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ। तो जैसे कि, अ, अ, क्या होता है कि लॉबस्टर वगैरह, क्रैब वगैरह के बारे में हमने पढ़ा था उस समय। तो जो हम बात करते हैं उसके पोडिया है ना, अ, पोडिया की बात कर रहे हैं, पोडाइट, पोडिया जो भी हो। तो पोडिया से जस्ट अगर हम इंडिकेट करें तो वो होता है फीट, है ना, फीट होता है, ठीक है। तो एंडोपोडाइट, एक्सोपोडाइट और प्रोटोपोडाइट के बारे में मुझे बताना था। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्रोटो।
पोडाइट, एंडोपोडाइट और एक्सोपोडाइट, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं ना? तो देखिए होता क्या है बेसिकली, अगर मैं बनाऊं यहाँ पे एक पिक्चर बनाऊं, एक पैरापोडिया, पैरापोडिया कह रहा हूँ, एक फीट का स्ट्रक्चर बनाऊं, ठीक है। तो जस्ट अगर इस तरीके से अगर मैं बनाने की कोशिश करूं, ये सेगमेंटेड होते हैं इस तरीके से, है ना, ज्वाइंटेड होते हैं। इनके लेग्स कैसे होते हैं गाइस, ज्वाइंटेड होते हैं, अलग-अलग नाम होता है, नाम को अभी हमें कुछ ज़्यादा तवज्जो देना नहीं है, बाकी अभी हमें टॉपिक समझने की कोशिश करनी है। तो ये जस्ट मैंने इस तरीके से बनाया क्योंकि ये लेग क्या है, बायरेमोस है, क्या है, बायरेमिया, बायरेमोस है। तो बायरेमोस लेग कैसा होता है, तो गाइज इस तरीके से इस क्या होता है आपका ब्रांच्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक इस तरीके से आपका इस तरीके से ब्रांच निकल आता है, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से, है ना, ठीक है, इस तरीके से ब्रांच देखने को मिलता है। तो मैं अब इस चीज को समझा दूं, जैसे कि मैं बात कर रहा था प्रोटोपोडाइट की, तो प्रोटोपोडाइट किसे कहेंगे, तो जस्ट ये क्या है, जो बेस प्लेट होता है एक तरीके से, जहां से क्या होता है अटैच्ड होता है ये बॉडी से, ये, ये जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये, ये वाला जो पार्ट है, ये क्या होता है पूरी बॉडी से अटैच्ड होता है ऑर्गेनिज्म के। तो ये वाला जो बेस जो है, ये वाला क्या कहलाता है, ये, ये जस्ट आपका क्या कहलाता है, प्रोटोपोडाइट कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रोटोपोडाइट कहलाता है। कोई दिक्कत? देन बात करें हम एंडोपोडाइट और एक्सोपोडाइट की, तो एंडोपोडाइट आपका ये वाला होता है, ये जो आपका जो छोटा वाला जो पार्ट है यहाँ पे, जो आपका ब्रांच्ड होके एक अलग सेगमेंट बना रखा है यहाँ पे, तो देन ये आपका क्या है, ये आपका एंडोपोडाइट कहलाएगा, एंडोपोडाइट। यहाँ पे जहाँ पे आपको क्या है छोटे छोटे आपके ज्वाइंट ज्वाइंट देखने को मिल रहे हैं, तो ये आपका हो गया एंडोपोडाइट। एंड देन बात करें एक्सोपोडाइट का, तो ये एक्सोपोडाइट आपका ये वाला हो जाएगा, ये जो बड़े बड़े आपके क्या हैं ज्वाइंट है, मतलब पेयर्स जो बने पड़े हैं ये, तो ये आपके एक्सोपोडाइट हो गए, ठीक है। तो जस्ट ये क्या है, जो आपके आर्थ्रोपॉड्स होते हैं, आर्थ्रोपॉड्स में जो फीट होता है, लेग होता है आर्थ्रोपॉड्स का, तो उसमें जो, अ, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को अलग-अलग नाम से इंडिकेट किया जाता है। यानी यहाँ पे अगर हम बेस की बात करें, जहाँ से इस, ये, अ, क्या कहते हैं लेग जुड़ा हुआ होता है, उसे हम प्रोटोपोडाइट कहते हैं। देन ये जो एक सब्सटेंड हुआ रहता है, या मैं बोलूँ एक्सटर्नली एक तरीके से क्या कहेंगे, हाँ ब्रांच्ड निकला होता है ब्रांच, तो देन उसको हम क्या कहेंगे एंडोपोडाइट, और जो हमारा मेन ब्रांच है उसको हम एक्सोपोडाइट कहते हैं, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप। तो देन हम वापस से आ जाते हैं Uniramia में। तो Uniramia में आपका क्या होगा, जैसे कि बायरेमिया मैंने बताया कि बायरेमिया में इस तरीके से आपका क्या होता है, लेग ब्रांच्ड हो जाता है, ठीक है। लेकिन Uniramia में आपको क्या है, ब्रांच, अ, ब्रांच देखने को नहीं मिलेगा। लेग में आपका सिंपली क्या होगा, लेग में किसी भी टाइप का ब्रांच देखने को नहीं मिलेगा। जस्ट अगर मैं बात करूं कुछ इस तरीके से है, तो कुछ इस तरीके से ही आपका, अ, क्या होगा, लेग होगा, ठीक है। इसमें ब्रांचिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी, जैसे कि आपको बायरेमिया में देखने को मिलता है, बायरेमोस में देखने को मिलता है, ठीक है, अ, जो हमने क्रस्टेशियन पढ़ा था।
देन हम स्टार्ट करते हैं Uniramia. तो Uniramia आपका जो है लार्जेस्ट सब फाइलम है, किसमें, Phylum Arthropoda का, ठीक है। Phylum Arthropoda में फिर से एक बार सुन लीजिए, लार्जेस्ट Arthropoda तो ऑलरेडी आपका लार्जेस्ट फाइलम है, है ना, लेकिन अगर हम बात कर लें सब फाइलम की तो सबसे बड़ा सब फाइलम आपका Uniramia में है, ठीक है, Uniramia है, है ना। तो देन देखिए क्या है यहाँ पे इंक्लूड करते हैं इसमें हम किन किन को इंक्लूड करते हैं, तो मायरियोपॉड्स होते हैं, इंसेक्ट्स हो गए, ये सारे आपके किस में आएंगे, Uniramia में आएंगे, ठीक है। मिलीपेड, सेंटीपेड्स, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे कि करके। तो इंसेक्ट्स का तो अभी हम इस वाले पार्ट में नहीं होगा, इंसेक्ट्स को हम एक डिफरेंट पार्ट में कवर करेंगे। इसमें हम बेसिकली हमारा मायरियोपोड्स पे, मायरियोपोड्स पे ही फोकस रहने वाला है, ठीक है। Because of the unbranched nature and the appendages of its membrane members, the subphylum designated क्या है, Uniramia. यहाँ पे भी लिखा पड़ा है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, अपेंडेजेस जो बात कर रहा था मैं, लेग्स की बात कर रहा था, अपेंडेजेस की बात कर रहा था, इसमें ब्रांचिंग आपको नहीं मिलेगा देखने को। यहाँ पे लिखा है ना अनब्रांच नेचर होता है उसका, देन इसलिए इसके मेंबर को हम क्या है, हमको, हम इन्हें इन सब फाइलम को हम Uniramia कहते हैं। क्लियर हो गया। देन उसके बाद हम बात कर लें as those of crustaceans and primitive chelicerates that are branched and hence biramose, ठीक है। जैसे कि अभी हमने क्या है, बहुत सारे हमने क्रस्टेशियंस के बारे में पढ़ा, कुछ प्रिमिटिव सेलिसरेट्स थे, है ना, उनके बारे में पढ़ा। तो उसमें आपको क्या है, लेग्स कैसे देखने को मिल रहे थे, अपेंडेजेस कैसे देखने को मिल रहे थे, ब्रांच देखने को मिल रहे थे, जिसको हम बायरामोस कहते हैं। बायरामोस मैंने बता दिया अभी यहीं पे। देन बात कर ले यूनिरेमोस जो है, उसमें आपके मैंडिबल्स मिलेंगे, नॉन ज्वाइंटेड लेग्स मिलेंगे। क्या है, नॉन ज्वाइंटेड, मतलब क्या है, विच आर नॉन, हाँ मैंडिबल्स जो आपके कैसे होंगे, नॉन ज्वाइंटेड होंगे, अनब्रांच्ड होंगे, एंड क्या है, अपेंडेजेस विदाउट एनी पैल्प्स। देखो अपेंडेजेस थे, इसमें जो अपेंडेजेस होंगे इसमें किसी भी प्रकार के पैल्प्स मौजूद नहीं होंगे अपेंडेजेस में, ठीक है, अनब्रांच्ड, हाँ। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, they have an only a single pair of antenna. यहाँ पे क्या है, जैसे कि आपका क्रस्टेशियन में दो दो पेयर मिलते थे क्या एंटीना के, है ना, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही सिंगल पेयर आपको एंटीना का देखने को मिलेगा। उसमें एंटीन्यूल्स और एंटीना दोनों मिलता था, इसमें एंटीना ही देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे क्या है, corresponds to the second cephalic segment. जो जो सिफोलिक सेगमेंट है, जो आपका हेड और थोरेक्स वाला जो पार्ट है, तो कई सारे सेगमेंट्स में बटा होता है ना, ये सेगमेंटेशन, ट्रू मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है इसमें। तो देन आपका क्या है, यहाँ पे जो सेकंड सेगमेंट है, सिफोलिक सेगमेंट है, जस्ट आपके हेड के बाद वाला जो सेकंड सेगमेंट है, वहां पे आपको क्या है, आपको एंटीना देखने को मिलता है, ठीक है। एंड उसके बाद यूनिरेमस की बात कर लें, इसको थोड़ा और छोटा करते हैं। यूनिरेमस की बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा है, taking to terrestrial mode of life, यानी यहाँ पे Uniramia जो आपका स्पीसीज ये क्या कहते हैं सब फाइलम है, इसके ज्यादातर स्पीसीज कैसे होंगे, टेरेस्टेरियल होंगे। ध्यान रखिएगा ये जो Uniramia वाले जितने भी स्पीसीज होंगे सारे क्या होंगे, टेरेस्टेरियल होंगे। और क्या होंगे, डेवलप कर चुके होते हैं ट्रैकिया, ठीक है। अगर उनको गैस एक्सचेंज करना है तो जस्ट उनके क्या होता है, हमारे में क्या होता है कि हमारा लंग्स हमारा क्या करता है, कैरी करता है ऑक्सीजन, एंड देन ऑक्सीजन को हमारे ब्लड में मिलाता है, देन उसके बाद हमारे डिफरेंट डिफरेंट सेल्स में पहुंचता है। बट इसमें क्या है, आप ट्रैकल सिस्टम देखने को मिलेगा। ट्रैकल सिस्टम का मतलब है इसमें डायरेक्ट जो गैस है आपके डायरेक्ट सेल्स तक पहुंचाया जाता है इसमें, है ना। किसी भी इसमें ब्लड ट्रांसफॉर्मेशन ये ट्रांसपोर्टेशन वाली स्थिति पैदा नहीं होती है, है ना। यहाँ पे लिखा भी पड़ा है। तो यहाँ पे क्या है, एक स्पेसिफिक ऑर्गन डेवलप होता है, जैसे कि हमने एक्वेटिक में देखा तो उसमें आपको क्या देखने को मिला, उसमें आपका ये क्या कहते हैं, बुक गिल्स हो गया या फिर गिल्स प्रेजेंट मिलते हैं ऑर्गेनिज्म में। उससे पहले लंग्स मिलते थे कई ऑर्गेनिज्म में। देन इसमें आपको क्या है, ट्रैकिया सिस्टम या ट्रैकल सिस्टम आपको देखने को मिलेगा गैस एक्सचेंज के लिए। यहाँ पे जो फाइलम है, मतलब ये जो सब फाइलम है इसको हम ट्रैकेटा भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जितने भी स्पीसीज पाए जाएंगे उसके अंदर आपको ट्रैकिया प्रेजेंट मिलेगा। देन उसके बाद हम बात कर ले एक्सक्रेटरी ऑर्गन की, तो इसमें आपको मेल्फेजियन ट्यूब्स मिलेगा, ट्यूब्यूल्स मिलेगा, है ना, एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स, ठीक है। आ, इस कॉकरोच हो गया, बहुत सारे जो भी हम पढ़ेंगे इंसेक्ट, इंसेक्टा जो हमारा पर्टिकुलर क्लास है उसमें आपको ज्यादातर सब में आपको मेल्फेजियन ट्यूब्यूल देखने को मिलेगा। तो मेल्फेजियन ट्यूब्यूल आपका हो गया, है ना। एंड उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, Uniramia इंक्लूड करता है over a million of species of arthropod, क्योंकि जैसा कि आप सभी को मालूम है लार्जेस्ट सब फाइलम है, तो ये क्या है, million of species of arthropod को इंक्लूड करता है अपने अंदर। Nearly a million of species are insects, और इसमें क्या है, इंसेक्ट्स भी आपका क्या है, मिलियन ऑफ स्पीसीज है, ठीक है, क्योंकि इंसेक्ट्स भी इसी के अंदर आता है। तो काफी बड़ा ये सब फाइलम है और इसके अंदर जो इंसेक्ट है क्लास वो भी सबसे बड़ा आपको क्लास मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा है about ten thousand five hundred belong to other classes, जैसे कि चिलोपोडा, डायप्लोपोडा, पोरोपोडा एंड सिम्फाइला, ये जो अभी हम पढ़ेंगे इस ये चार स्पेसिफिक क्लास है। तो इसमें आपको क्या है, लगभग लगभग दस हजार पांच सौ स्पीसीज आपको इन चारों क्लासेस में मिल जाएंगे, ठीक है। आपका ज्यादातर तो क्या है, इंसेक्ट से बिलोंग करते हैं ज्यादातर स्पीसीज, जैसे कि यहाँ पे मिलियन ऑफ स्पीसीज बोला है तो आप बोलोगे सर यहाँ पे तो दस हजार पाँच सौ ही दे रखा है, तो दस हजार पाँच सौ चिलोपोडा, डायप्लोपोडा, पोरोपोडा और सिम्फाला में ही प्रेजेंट है। बाकी जो इंसेक्टा जो अलग वाला सबसे अलग आपका जो क्लास है इसी में Uniramia में, उसमें आपको सबसे ज्यादा स्पीसीज देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे लिखा है these latter four group are collectively known as myriapods, ठीक है। तो ये जो आपके जो जो चिलोपोडा है, डायप्लोपोडा है, पोरोपोडा है, सिम्फाला है, इन सभी को हम क्या कहते हैं, मायरोपोडस आर्थ्रोपॉड कहते हैं। क्यों, समझ गए ना? आ, बताएंगे क्यों होता है, कैसे होता है, सब चीज अच्छे से हम इसको डिस्क्राइब करेंगे। Let us study briefly characters of class sub phylum Uniramia, ठीक है। इसको हम अब विस्तार से अच्छे से पढ़ेंगे यहाँ पे कैरेक्टर्स के बारे में क्लास सब फाइलम Uniramia के। तो सबसे पहले हम क्लास स्टार्ट करते हैं चिलोपोडा। देखिए क्या है चिलोपोडा। तो चिलोपोडा इसमें लिखा है कॉम्प्रोमाइजेज कॉम्प्राइजेज द सेंटीपीड्स, यानी चिलोपोडा में आपके क्या आते हैं, सेंटीपीड्स आते हैं। सेंटीपीड्स कैसे होते हैं तो ये देख लीजिए, ये कनखजूरा है क्या, हाँ लग रहा है ना, कभी इसे मारे वारे हो गए, ये क्या होता है घर वर में निकल आते हैं जहाँ पे मिट्टी उट्टी होती है, थोड़ा सा मॉइस्चर कंटेंट होता है ना, तो वहाँ पे आपको क्या है देखने को मिल जाता है ये। तो ये जो सेंटीपीड्स है ये आपका क्या कंटेन करता है, यहाँ पे ढाई सौ कितने, ढाई सौ गलत पढ़ रहा हूँ ना, ढाई हजार स्पीसीज क्या है कंटेन करता है। एंड यहाँ पे डिस्क्राइब भी किया गया है कुछ स्पीसीज के बारे में। They inhabit both tropical temperate region of the world, ठीक है, ये आपको ट्रॉपिकल रीजन में भी मिलेगा, टेम्परेट रीजन में भी मिलेगा, यानी लगभग लगभग दुनिया के हर कोने में आपको ये चीज अब मिल जाता है, ठीक है। ये कहाँ रहता है, तो ये सॉइल में रहता है, ह्यूमस में रहता है और स्टोन्स के नीचे रहता है ना। जब कभी पत्थर वत्थर उठाते हो जंगल वंगल में जाके या पार्क वगैरह में, तो ये वहीं से एकदम से रेंगता हुआ निकलता है, ठीक है। रेंगता नहीं है, मत, मतलब क्रॉल करता हुआ है ना, रेंगते तो आपके वो हैं आ, क्या कहते हैं उसे, स्नेक वगैरह। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या है, बाक्स हो गया, लॉक्स हो गया, इसमें भी ये क्या होते हैं, छिपे रहते हैं, जस्ट इनका होम होता है, हाउस होता है, है ना। देन इसके बाद हम देखें ये सेंटीपीड जो दे रखा है, इसमें स्कॉलोपेंड्रा दे रखा है। जस्ट ये सेंटीपीड का ये उदाहरण देख सकते हैं, इसमें कई सारे सेगमेंटेशन देखने को मिल रहा है आपको, यहाँ पे पैल्प्स देखने को मिल रहे हैं, है ना, यहाँ पे इनके लेग्स देखने को मिल रहे हैं, है ना। पर सेगमेंट में आपके पेयर ऑफ क्या है, आपके अपेंडेजेस देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। देन इसको हम डिस्क्राइब करेंगे अच्छे से। तो देन यहाँ पे देख देखिए, they have somewhat flattened body, उनकी जो बॉडी कैसी होती है, फ्लैटनेड होती है, चिपटी होती है, ठीक है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटनेड होती है। एंड यहाँ पे क्या है, डोर्सो वेंट्रली नहीं कहेंगे, ऊपर से तो वो थोड़ा सा कर्व होता है लेकिन नीचे से बिल्कुल फ्लैट होता है ना, डोर्सो वेंट्रली नहीं कहेंगे। देन यहाँ पे मेजर लिखा है, मेजरमेंट लिखा है इसका दो से लेके बीस, सॉरी तीन से लेके बीस सेंटीमीटर इनका लेंथ होता है। और इनका कलर आपको कैसा मिल जाएगा, तो काफी वैरायटी है कलर में, red, brown, green, blue, yellow, ये सभी टाइप के आपको क्या है इसमें कलर मिल जाएंगे, कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे इन कलर के। देन यहाँ पे क्या है, पेयर ऑफ एंटीना देखने को मिल जाएगा, antenna, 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 हाँ ये देखिए ना एंटीना है ना, पेयर ऑफ एंटीनाज है, ठीक है, सेंसरी स्ट्रक्चर है, पेयर ऑफ मैंडिबल्स भी मिल जाएंगे, अगर हम इसको और जूम करके देखें तो पेयर ऑफ मैंडिबल्स मिल जाएगा, पेयर ऑफ मैक्सिला भी मिल जाएगा, और क्या है अपेंडेजेस ऑफ द हेड भी मिल जाएगा। तो ये सारी चीजें आपको क्या है, ये सारे हेड के अपेंडेजेस हैं, है ना, हेड पे पाए जाते हैं, ठीक है। एंटेना, मैंडिबल्स, मैक्सिला, ये जो अभी हम प्रीवियस क्रस्टेशियंस में देखते आ रहे हैं, यहाँ पे भी आपको क्या है ये सारे हेड में ही मिलेंगे। ऐसा नहीं आप क्या है पोस्टीरियर रीजन में आप इसको क्या है लोकेट कर दो, है ना, ऐसा मत करना भाई, ये आपका आ, आपका एंटीरियर रीजन में मिलता है। देन यहाँ पे क्या है, कवरिंग दिस माउथ पार्ट, क्या है covering this mouth part there is a large pair of maxillipeds. क्या है कि यहाँ पे आपको क्या है, यहाँ पे इसके माउथ के पास ही वेंट्रल साइड में यहाँ पे क्या मिलेगा, तो यहाँ पे मैक्सिलिपेड्स मिलेगा। क्या है, मैक्सिलिपेड्स। ये क्या होता है, तो ये आपका इसके अंदर होता है फॉर्सिप्यूल्स होता है, जो कि पॉइजन क्लोज होता है। यानी अगर मान लीजिए कि उसके सामने कोई ऐसा इंसेक्ट आता है या Arthropoda आता है जिसका वो शिकार करना चाहता है, तो देन वो क्या करता है, वो अपने मैक्सिलिपेड्स क्या कर देता है, इंजेक्ट कर देता है, उससे पॉइजन इंजेक्ट कर देता है, देन उसको पैरालाइज करके देन उसके बाद वो खा लेता है, है ना। तो देन ये क्या है, जस्ट उसके बचाव के लिए या फिर क्या है वो किसी एनिमल को किल करने के लिए, प्रीडेटरी करने के लिए वो यूज करता है। Which are the appendages of the first pair of trunk segment, और ये कहाँ मिलेंगे आपको? तो ये जस्ट जो, अ, which are the, मतलब ये जो अपेंडेजेस है ना first pair of the trunk segment, trunk segment का पहला पेयर में आपको ये मिल जाएगा। फॉर्क, फॉर्किप्यूल की बात करें, forcipule ends in a terminal pointed fang, है ना, पॉइंटेड फैंग होता है ना उसमें, तो फॉर्किप्यूल कहाँ एंड होता है? जस्ट वो in a terminal pointed fang and through which is the duct of the poison open gland, ठीक है। अ, तो देन यहाँ पे आपका क्या है, अ, क्या है ये, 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 हम्म, इसमें कह रहा है कि ईच फॉर्किप्यूल जो है वो एंड होता है किधर, टर्मिनल पॉइंट पे, है ना। ये मे बी फैंग ये है ना, ये, ये फैंग है इसके जो आपके ये टर्मिनल एंड पे देखने में, टर्मिनल गलत कह रहा हूँ क्या? चलिए मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। तो ये जो डक्ट है इसके अंदर पॉइजन होता है, पॉइजन ग्लैंड होते हैं इसके अंदर जो कि ओपन होता है। देन वो क्या होता है, कभी भी किसी ऑर्गेनिज्म में इंजेक्ट करने के लिए तो, अ, क्या करता है वो जस्ट अपने फैंग को, अ, जस्ट इन, अ, चुभा देता है ना। तो देन उससे क्या होता है कि पॉइजन सारे, अ, जो भी है ऑर्गेनिज्म के अंदर चले जाते हैं। Following of this trunk segment there is a 15 और more trunk segments, uh, pair of the, uh, क्या है लेग्स, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या है 15 या 15 से अधिक क्या है ट्रंक सेगमेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यानी ये जो ट्रंक जो स्ट्रक्चर है, जस्ट इसमें होता क्या है, ट्रंक हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसमें जो, अ, थोरेक्स रीजन है और अपेंडिक्स, अ, अपेंड, अ, क्या था, अपेंडिक्स क्या था वो, अरे इसको क्या कहते थे, इसको क्या कहते थे ये वाले रीजन को, अपेंडिक्स कह रहा हूं मैं, इसको हम कहते थे ना, ये थोरेक्स हो गया और प्रोबोसिस, नहीं प्रोबोसिस कहाँ से आ गया यार, चलिए मैं आपको बताता हूँ, कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी। इसको हम कहते थे, क्या कहते थे, क्या कहते थे, क्या कहते थे, चलिए मैं आपको बता दूंगा। अपेंडेजेस, अपेंडेजेस, तो ठीक है गाइस, ये जैसे कि यहाँ पे क्या होता था, आ, कौन से रीजन को हम कहते हैं ना जो जॉइंटेड होता था, और चलिए कोई बात नहीं, मैं बाद में बता दूंगा आपको। तो यहाँ पे क्या है, पेयर ऑफ लेग्स, यहाँ पे क्या है 15 पेयर मिल जाएंगे, यहाँ पे सेगमेंट्स मिल जाएंगे, ट्रंक सेगमेंट मिल जाएंगे। और जो पेयर ऑफ लेग्स कैसे हैं, उसमें आपको सेंसरी और डिफेंसिव फंक्शन दोनों आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। सेंसरी यानी जब उसे क्या हो, कुछ सेंस करना हो, है ना, तो देन वो उससे सेंस भी कर सकते हैं, और डिफेंस करना हो तो देन वो डिफेंसिव फंक्शंस को भी एक तरीके से, आ, कर सकते हैं। देन ये जो अपेंडेजेस हैं ये यूजुअली एब्सेंट होते हैं इन द लास्ट और लास्ट टू ट्रंक सेगमेंट में, ठीक है। आखिरी के जो दो सेगमेंट हैं उसमें आपके क्या है, ये जो सेंसरी स्ट्रक्चर है, ये क्या कह रहा हूँ, अपेंडेजेस जो हैं क्या होते हैं, नहीं होते, यानी जो फु-, पैर वगैरह जो होते हैं ना, लेग्स वगैरह, वो अपेंडेजेस आपको नहीं मिलेंगे, है ना। And the animals are generally adapted for running, और वो एनिमल्स इस तरीके से उसे एडेप्टेशन मिला है जिससे कि वो क्या है, तेजी से चल पाए, भाग पाए, है ना, क्योंकि उन्हें भाई ये जो जीव है उनको क्या है, काफी सारे बड़े जीवों से अपनी जान बचाना पड़ता है, तो देन उससे क्या है, अ, इस तरीके से उसको ऐसी रनिंग कैपेबिलिटी मिली है जिससे कि वो भाग सकते हैं। देन यहाँ पे लिखा है purpose of the legs are long and are of the same length, ठीक है। उनके जो पैर हैं वो कैसे मिलेंगे, वो आपके लंबे भी हो सकते हैं और सेम लेंथ के ही होते हैं ज्यादातर, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग लेंथ का हो, सेम लेंथ के होते हैं। सेंटीपीड्स की बात करें तो वो कैसे होते हैं, तो प्रीडेशियस होते हैं and feed mostly on the arthropod, ठीक है। सेंटीपीड्स आपके क्या होते हैं, ज्यादातर प्रीडेशियस होते हैं, यानी शिकारी होते हैं, दूसरों पे अपने न्यूट्रिशन के लिए डिपेंडेंट होते हैं। और फीड कैसे करते हैं, तो वो किसी और Arthropod पे फीड करते हैं, ठीक है। उससे जो भी छोटा स्पीसीज होगा उसको वो खा जाते हैं। प्रे को पैरालाइज करेंगे किसके थ्रू, तो फॉर्सिप्यूल्स जो उनके पास होते हैं, जो पॉइजन वाले ग्लैंड जहाँ पे उनके प्रेजेंट होते हैं, वो जस्ट वो फॉर्सिप्यूल्स, अ, इंजेक्ट कर देते हैं, पॉइजन चला जाता है उनमें, देन उससे पैरालाइज हो जाता है। इन सम फॉर्म, कुछ फॉर्म में क्या होता है, पार्शियल डाइजेशन देखने को मिलता है, यानी अर्ध, एक तरीके से आधा पाचन जो है आपका बाहर ही हो जाता है फूड, है ना, जो कि, अ, क्या होता है एंजाइम्स वगैरह इंजेक्ट कर देते होंगे। तो may occur before the ingestion, बस निगलने से पहले वो क्या होता है कि वो आधा डाइजेस्ट हो जाता है, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम जो है इसका आपको स्ट्रेट ट्यूब मिलेगा और सलाइवरी ग्लैंड जो है वो ओपन कहाँ मिलेगा, जहाँ पे उसका बक्कल रीजन है, यानी जहाँ उसका माउथ है, है ना, स्पेस है माउथ के अंदर, वहाँ पे आपको क्या है सलाइवरी ग्लैंड मिलेगा। एंड गैस एक्सचेंज जो किसके थ्रू होता है, तो carried out by the tracheal system. क्या है, ट्रैकियल सिस्टम। ट्रैकियल क्या होता है, जस्ट के अगर मैं बनाऊं यहाँ पे एक इस तरीके से स्पीसीज बनाऊं, ये देखिए, तो यहाँ पे इनके लेग्स हो गए इस तरीके से, है ना। तो देन इसके अंदर जो है एक एक इस तरीके से, इस तरीके से ऐसे ऐसे छेद होता है, ठीक है, इस तरीके से पोर होता है, ऑस्टियम होता है, जो भी कहें हम, है ना। तो ये क्या है, ये आपका जस्ट इसमें से डायरेक्ट ये हवा इसके अंदर जाता है, है ना। और इसको हम वैसे पोर नहीं कहते, इसको हम स्पाइरेकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, स्पाइरेकल्स। क्या कहते हैं, स्पाइरेकल्स कहते हैं। स्पाइरेकल्स जस्ट इसमें क्या होता है, जस्ट इस तरीके से ट्यूब होता है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, ये ट्रैकिया कहलाता है ना। ट्रैकिया के अंदर कई छोटे-छोटे क्या है, कई छोटे-छोटे ट्यूब्स में ये बढ़ जाते हैं, अंदर जाके कई सारे जो सेल से अटैच होना होता है ना, तो कई सारे एकदम बहुत छोटे-छोटे छोटे, उसको हम क्या कहते हैं, ट्रैक्यूल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, ट्रैक्यूल्स, क्यूल्स। गलत लिख दिया गया मैंने, आ, क्या है, क्या है, ओ यू एल एस, जो भी हो, ट्रैक्यूल्स होता है, ठीक है। ये ट्रैकिया हो गया और ये ट्रैक्यूल्स, और ये जो पोर्स है इसको हम क्या कहते हैं, स्पाइरेकल्स कहते हैं। तो बात समझ में आ रहा होगा अब आपको। जस्ट इसमें होता क्या है, इसमें जो गैस एक्सचेंज कैसे होता है, तो गैस एक्सचेंज डायरेक्ट क्या होता है, इस ट्यूब के अंदर गैस जाता है एंड बाद में ये कई सारे ट्रैक्यूल्स से होके कई सारे सेल्स तक पहुँचता है।
यानी ऐसा मत समझ लेना कि ये जो ट्रैक्यूल्स है या ट्रैकिया है इसका ब्लड से किसी प्रकार से कांटेक्ट होता होगा, इसके अंदर जो भी फ्लूइड है उससे नहीं होता है, ये जस्ट डायरेक्ट क्या होता है, गैस एक्सचेंज करने का काम करता है। इसमें किसी भी प्रकार से ब्लड हो गया या फिर कोई भी ऐसा फ्लूइड मैट्रिक्स नहीं है जिसके अंदर वो घुल के देन उसके बाद क्या होता है, सेल तक पहुँचना होता है। इसके अंदर जो ब्लड होता है, बात कर लें जो भी ब्लड होता है इसमें, तो इसका बस सिर्फ और सिर्फ जो आपका क्या कहते हैं, जो फूड मटेरियल हो गया, ट्रांसपोर्टेशन करना, या फिर कुछ वैसे सब्सटेंस हो गए, टॉक्सिक सब्सटेंस जिसको क्या है माल्फेजियन ट्यूब जो होता है ना एक्सक्रीट करने के लिए, वो करने के लिए बस काम आता है। बाकी गैस एक्सचेंज के लिए इनके पास स्पेशल फंक्शन, एक स्पेशल ऑर्गन होता है जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रैकिया कहते हैं। कोई दिक्कत? हम्म, अरे हाँ याद आ गया मेरे को, मैं भूल गया था। तो जस्ट ये क्या होता है, ट्रंक किसे कहते हैं, ट्रंक था ना, तो वो ट्रंक हम बस इसको कहते थे, क्या कहते हैं आपका थॉरेक्स रीजन हो गया और एब्डोमेन रीजन हो गया, ठीक है। भूल जाता हूँ ना, काफी सारा चीज होता है इसमें, ध्यान ही उतर जाता है। तो देखिए क्या है, तो थॉरेक्स और एब्डोमेन रीजन जस्ट कंबाइन होता है क्योंकि इसमें कोई स्पेसिफिक अलग टाइप का कोई रीजन नहीं होता, रीजन कह रहा हूँ, हाँ रीजन, हाँ प्लेस नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, थॉरेक्स और एब्डोमेन कंबाइन होता है और आपका एक पर्टिकुलर हेड होता है, है ना। तो इसलिए इसको हम पूरा ट्रंक ही कहते हैं। क्या है, इसकी बॉडी को पूरे को हम क्या कहते हैं, ट्रंक कहते हैं, ठीक है। इसको हम थॉरेक्स एब्डोमेन इसमें हम नहीं बांटते हैं, ठीक है, या फिर सेफेलोथोरेक्स में नहीं बांटते हैं, बात समझ गए। देन इसके बाद यहाँ पे ट्रैकल सिस्टम के बारे में आप समझ गए होंगे। तो यूजली क्या है, आपको वन पेयर ऑफ स्पाइरेकल्स मिलेंगे पर सेगमेंट में। क्या है यहाँ पे मैंने बता दिया, एक आपको इस साइड मिलेगा और एक इस साइड मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों लेटरल साइड पे आपको क्या है, स्पाइरेकल्स देखने को मिल जाएंगे, आपको देखने को नहीं मिलेंगे बट उसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। माइक्रोस्कोप से हम देख सकते हैं। स्पाइरेकल्स क्या है, कैन नॉट बी क्लोज, और वो ऐसा नहीं है कि उस पर कोई ओपरकुलम लगाया या मैं बोलूँ ढक्कन लगाया है ना, कि मतलब जब सांस लेना हो तो खुल जाए एंड देन क्या हो, जब सांस नहीं लेना हो तो वो क्या हो, बंद हो जाए, ठीक है। ऐसा कोई ढक्कन वक्कन नहीं होता, वो जस्ट ओपन क्या होता है, कैन नॉट बी क्लोज, ठीक है, वो कभी बंद नहीं हो सकता, वो हमेशा ओपन रहता है। एंड यहाँ पे लिखा है मैनी ऑफ द चिलोपोड्स जो है उनके स्ट्रेट पेयर ऑफ क्या होते हैं, मेल्फेजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं। मेल्फेजियन ट्यूब्यूल्स, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे अच्छे से। देखिए मेल्फेजियन ट्यूब्यूल यहाँ पे है क्या, है क्या, है क्या, क्या नहीं, यहाँ पे कुछ पार्ट्स दे रखे हैं। चलिए यहाँ पे हम इसके कौन सा ये ऑर्गेनिज्म क्या है, सेंटीपीड है, कनखजूरा। देखिए इसका इंटरनल स्ट्रक्चर दे रखा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये, ये पूरा का पूरा हेड वाला रीजन है, ये हेड रीजन बताया गया है, ये हेड रीजन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते होंगे यहाँ पे एक सेंसरी स्ट्रक्चर एंटीना है, यहाँ से एंटीना बनता है। देन यहाँ पे एक आ, एक और सेंसरी स्ट्रक्चर है जो कि ऑसेली है। जस्ट ये क्या करता है, लाइट को सेंस करता है। क्या करता है, लाइट को सेंस करता है, या मैं कहूँ फोटो रिसेप्टर का काम करता है, फोटो रिसेप्टर, ठीक है। एंड यहाँ पे और क्या है, सेकंड मैक्सिला आप देख सकते हैं। जस्ट ये क्या होता है, अपने प्रे को पकड़ने के लिए या फिर ग्राइंड करने जो भी है उसके लिए यूज होता है। मैक्सिलिपेड्स मैंने बता दिया, जस्ट ये पॉइजन इंजेक्ट करता है, है ना। और यहीं पे यहाँ पे पॉइजन ग्लैंड भी होता है, ठीक है। तो जस्ट क्या होता है कि उनको अपने प्रे को अगर पैरालाइज करना है तो देन ये जस्ट ये मैक्सिलिपेड जो है ये क्या होता है, जस्ट इंजेक्ट कर देते हैं यहाँ से पॉइजन एंड देन वो क्या होता है, पैरालाइज हो जाता है। देन इसके बाद यहाँ पे हीट सील्ड देख सकते हैं, ये हीट सील्ड है, यहाँ पे ब्रेन भी देख सकते हैं, काफी सारे गैंगेलियाज हैं यहाँ पे, है ना, और नर्व्स भी वगैरह जा रखे हैं। देन यहाँ पे टेरगाइट देख सकते हैं, नर्व्स नहीं होता मतलब आ, हाँ नर्वस सिस्टम है ना, तो ये ही ब्रेन हो गया, है ना। देन उसके बाद यहाँ पे टर्गाइट हो गया और ये स्टैनाइट हो गया, ठीक है। ऊपर वाला जो डोर्सल रीजन है उसको हम क्या कहते हैं, टर्गाइट कहते हैं, और ये वेंट्रल रीजन को हम स्टेरनाइट कहते हैं, है ना। वेंट्रल नर्व कोड भी आप देख सकते हैं, नीचे की तरफ जो नर्व कोड है उसको हम वेंट्रल नर्व कोड कहते हैं और ऊपर वाले को हम डोर्सल नर्व कोड कह सकते हैं। देन यहाँ पे मेल्फिजियन ट्यूब्यूल आप देख सकते हैं, जस्ट ये आपका कहाँ प्रेजेंट होता है तो मैं बता दूं, यहाँ पे आपका जैसे कि थ्री पार्ट में इनका क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम को बांटा जाता है। अगर मैं इधर से ऐसे इस तरीके से कट कर दूं तो यहाँ पे आपका पहला वाला जो रीजन हो गया वो फॉरगट हो गया, बीच वाला बीच वाला हो गया मिडगट हो गया और लास्ट वाला आपका हो गया हिंडगट। तो जस्ट आपके हिंडगट के पास ही आपके माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, है ना। और वो मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स जस्ट वो क्या होता है, पूरी बॉडी से जो भी टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, या मैं बोलूँ यूरिक एसिड, यूरिक एसिड करते हैं ना रिलीज, है ना, यूरिक एसिड, हाँ यूरिक एसिड रिलीज करते हैं ये, तो ये यूरिक एसिड कलेक्ट करके एंड देन ये एनस के अंदर क्या करता है, डाल देता है, है ना। तो जस्ट ये आपका मेल्फिजियन ट्यूब्यूल का काम है, जस्ट एक्सक्रीटरी ऑर्गन है ये। एंड बात कर लें इसमें टेस्टिस भी है, कुछ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी है, है ना, हार्ट भी मिल जाएगा इसमें, जो कि क्या होता है जस्ट ये आपको ऊपर की साइड मिलेगा, यानी डोर्सल एरिया मिलेगा, है ना। जस्ट वो ब्लड को पंप करने का काम, काफी सारे चैम्बर्ड होते हैं इसमें। देन यहाँ मिडगट देख सकते हैं आप, यहाँ पे मिडगट है, यहाँ पे मिडगट है और ये आपका हिंडगट है, ठीक है। देन यहाँ पे अरोटा देखिए, अरोटा से यहाँ पे ये देखिए रेड वाला जो है अरोटा है ये, है ना। और जूम कर देगा थोड़ा सा जूम, ये रेड वाला जो हिस्सा है ये अरोटा है, ठीक है। एंड और, और क्या रह गया, यह मैंडिबुलर देख सकते हैं, है ना, मैंडिबुलर हो गया। स्पाइरेकल देख सकते हैं यहाँ पे, जो छोटे छोटे पोर्स होते हैं, हाँ, जो कि ट्रैकल सिस्टम बनाते हैं, ट्रैकिया हो गया। देन यहाँ पे सेमिनल वेसिकल देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे सेमेन रिलीज करते हैं ना, जस्ट वो स्पर्म वगैरह बना के, है ना। तो यहाँ पे से ये इधर से होके एंड देन ये पेनिस से निकल आते हैं। देन गोनोपॉड हो गया और ये क्या है, सेंटीपेड हेड हो गया। तो मतलब प्रॉपर ये स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, ये, ये तो सेंटीपेड हेड इधर हो गया ना, और ये एक्सेसरी ग्लैंड हो गया। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे अच्छे से इंटरनल स्ट्रक्चर को डिफाइन करा गया है। देन यहाँ पे देखिए नर्वस सिस्टम जो होता है इसका, ऑर्थोपोडन का यहाँ पे लिखा है, ऑर्थोपोडन का जो नर्वस सिस्टम होता है कैसा, काफी टिपिकल होता है, मतलब समझ में नहीं आएगा, काफी अच्छे से समझने की कोशिश करनी पड़ती है हमें, है ना। देन यहाँ पे क्या है, eyes are absent in many, कई सब में, कई सारे जो ऑर्थोपोड हैं, सेंटीपीड हैं, उसके अंदर आईज नहीं होते हैं, ठीक है। ये जो आपका फोटो रिसेप्टिंग स्ट्रक्चर जो है, आई की बात कर रहे हैं, कॉम्प्लेक्स आई की बात कर रहे हैं, जो कि आपको क्या कहते हैं क्रस्टेशियंस में देखने को मिलता था, लेकिन आपको क्या है ये सेंटीपीड में देखने को नहीं मिलता, ऑसली मिलता है, ऑसली जस्ट फोटो को रिसेप्ट करता है। तो यही बताया जा रहा है, लाइट को रिसेप्ट कर सकते हैं लेकिन वो कई जो है देख नहीं सकते। But in some forms of few many ocelli may be present. यहाँ पे लिखा है ना कि कुछ क्या है, कई तरह के फॉर्म्स के आपके क्या है ऑसली प्रेजेंट होते हैं, जो कि जस्ट वो लाइट को रिसेप्ट कर सकते हैं, लाइट जहां होगा वो उधर की ओर भागते हैं। देन यहाँ पे मैनी चिलीपोड्स जो है, चिलोपोड्स जो है, इनके पास क्या है, सेंस ऑर्गन कैसा होता है, तो इनके सेंस ऑर्गन को हम क्या कहते हैं, ऑर्गन ऑफ टोमोस टोमोसवराई कहते हैं। क्या है, टोमोसवेराई कहते हैं। ये अनसर्टेन फंक्शंस को लोके, लोकेटेड इन दी ही क्या लिखा है, head at the base of antenna, ठीक है। जो भी अनसर्टेन फंक्शन होता है, है ना, जहां पे लोकेटेड है वो क्या है, मतलब मतलब हेड की तरफ होता है, है ना, हेड की तरफ बेस ऑफ एंटीना हो गया, वहां पे होता है ये, ये सेंस ऑर्गन जो भी इनका वर्क करता है। इट में डिटेक्ट वाइब्रेशन, यहीं से वो क्या करते हैं, जो भी वाइब्रेशन हो रहा होता है, जैसे कि हम चल रहे होते हैं, है ना, तो हम हमारे हम हमारे चलने से क्या होता है, हमारे कदम से वाइब्रेशन उठता है, देन वो वाइब्रेशन जस्ट ये क्या होते हैं, उनके पास जो ये ऑर्गन ऑफ टोमोसबरी है उससे वो क्या है डिटेक्ट कर लेते हैं, है ना, एंड देन वो खतरा महसूस करते हैं, वो वहां से भागने लगते हैं। ओवेरी की बात करें तो ओवेरी इसमें अनपेयर्ड होता है, है ना, जैसे कि नॉर्मली अगर हम बात करें काफी सारे स्पीसीज में पेयर्ड मिलेंगे, लेकिन इसमें अनपेयर्ड होगा। ट्यूबुलर स्ट्रक्चर की बात करें, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है इसमें, लाइंग ऑफ द गट क्या होता है, गट के ऊपर होता है, और जो ओविडक्ट ओपन किधर होता है, तो exterior by the aperture located on the ventral surface of the posterior legless ventral segment, ठीक है। जो लास्ट के जो दो सेगमेंट है मैंने बताए थे वो क्या होते हैं, लेगलेस होते हैं, अपेंडेजेस नहीं होते हैं उसमें। तो देन वहां पे वो क्या होते हैं, जो ओविडक्ट है, है ना, जिसके थ्रू क्या है आपके एग्स वगैरह क्या कहते हैं मूव करते हैं, तो देन वो वाला जो एक्सटीरियर मतलब बाहर की तरफ, तो ये आपका क्या हो गया वेंट्रल सरफेस, हाँ वेंट्रल सरफेस पे होते हैं मौजूद, है ना, नीचे की तरफ। तो ये आपके उस रीजन पे क्या होते हैं, निकलते हैं, ठीक है, ओपन होते हैं ओविडक्ट। समझ गए बात, कहाँ पे, वेंट्रल सरफेस पे, और आ, किधर हो गया आपका आ, जो लास्ट वाले जो दो सेगमेंट है, है ना, जहाँ पे आपके अपेंडेजेस नहीं होते उधर पे वो निकलते हैं। देन टेस्टिस की बात करें तो यहाँ पे पेयर्ड होते हैं और कॉमन जेनिसियल डक्ट भी होता है इनमें, also open by a median gonophore, ठीक है। एक कॉमन क्या है जेनिसियल डक्ट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, मीडियन गोनोफोर कहते हैं। ऑन द वेंट्रल साइड, ये भी वेंट्रल साइड में मौजूद है, और क्या है पोस्टीरियर जेनिसियल सेगमेंट कहते हैं इसको, ठीक है, जहां पे ये प्रेजेंट होता है इसको हम पोस्टीरियर, पोस्टीरियर यानी क्या है एनस वाले, मतलब ये जो लास्ट वाला जो एंड है ना जहां पे एनस प्रेजेंट होता है वहीं पे इसके इसका क्या होता है गोनोपॉड्स होता है, ठीक है। देन बात कर ले और क्या क्या है इसमें, हाँ देन बात करें हम जो जेनेसियल सेगमेंट है इसमें आपको क्या है बोथ सेक्सेस आपको देखने को मिलेगा, क्या है बोथ सेक्सेस आपको देखने को uh, मिलेगा, यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, हाँ कहाँ गया, हाँ तो इसमें बोथ सेक्सेस सेक्सेस कैरी करता है, स्मॉल अपेंडेजेस एंड कॉल्ड, इसको हम गोनोपोड्स कहते हैं, ठीक है, इस एरिया को हम गोनोपोड्स कहते हैं, ये जस्ट फीमेल बॉडी में होता होगा मे बी, है ना। Sperm transfer is indirect, sperm transfer कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली क्या होता है स्पर्म ट्रांसफर कर दिया जाता है। ये यहाँ पे पहले स्पर्मेटोफोर्स का फॉर्मेशन क्या आता है, मेल बॉडी में ये क्या होगा स्पर्मेटोफोर्स बनाएगा। मैंने बताया था कि एक गोला होता है और गोले के अंदर कई सारे स्पर्म्स होते हैं, कई सारे स्पर्म्स होते हैं, जस्ट इस पे लेयर होता है ना, तो ये क्या होता है ये स्पर्मेटोफोर बना के ही तभी फीमेल बॉडी में ट्रांसफर करता है। तो सेंटीपेड्स क्या है, एग्जिबिट एलोबरेट कोर्टशिप बिहेवियर, क्या है कि उसमें कुछ इस तरीके के बिहेवियर होते हैं जब वो क्या होता है उनको मेटिंग करना होता है तो देन वो उसमें कुछ अलग टाइप का बिहेवियर होगा, देन वो क्लोज आएंगे। देन उसके बाद यहाँ क्या लिखा है, the young hatching out of the egg. और क्या है यहाँ पे जो अंडे से जब वो क्या है जो बच्चा निकलता है, एक तरीके से यंग वन निकलता है, तो यहाँ पे क्या लिखा है, may have full complement of segment, ठीक है, उनके पास क्या है सारे सेगमेंट आपको देखने को मिलते हैं। एपीमॉर्फिक डेवलपमेंट देखने को मिलता है। एपीमॉर्फिक क्या होता है, तो, तो देखिए क्या होता है कि एपीमॉर्फिक वैसा कंडीशन है, वैसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है कि आ, मतलब वैसा डेवलपमेंट है जिसमें क्या है कि ऑर्गेनिज्म के जो सारे पार्ट होते हैं वो पहले से ही डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता है कि उसमें जो सेगमेंट्स है जो बचपन में उसके क्या है आठ सेगमेंट है एंड देन बड़े होते होते वो सोलह सेगमेंट्स में बदल गए, ठीक है। उसमें कई सारे मेटामॉर्फोसिस देख मेटामॉर्फोसिस देखने को मिला है ना, मोल्टिंग हुई एंड देन क्या है उसमें कई सारे आपको सेगमेंट्स ऐड होते हुए देखने को मिल गए, है ना। ये एक सेगमेंट दो सेगमेंट में डिवाइड, ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। तो देन अगर मैं बात करूँ तो इसको हम लिख भी सकते हैं, have the some same form can the same number of body segments, ठीक है, सक्सेसिव स्टेज में डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें क्या है बाद में डेवलपमेंटल स्टेज में आपको क्या है डिवीजन देखने को मिलता हो उसके सेगमेंट में, ऐसा नहीं है, ठीक है। देन ये एपिमॉर्फिक डेवलपमेंट हो गया। और in some species the young have only a limited number of क्या है सेगमेंट, और कुछ ऐसे स्पीसीज होते हैं जिसमें क्या है limited number of segments present होते हैं, यानी अगर उनके जो पेरेंट्स हैं उसमें क्या हो सकता है सोलह अगर सेगमेंट्स है तो उसमें हो सकता है कि आठ हो, है ना, आठ हो। मैं ऐसे बता रहा हूँ आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझिए। तो आठ हो तो देन इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है बार बार आपको क्या है इसमें मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस देखने को मिलेगा, इसमें क्या है कई सारे बदलाव देखने को मिलेगा। जब वो एडल्ट स्टेज में तक पहुंच जाएगा तो देन वो क्या है, यानी इसमें डेवलपमेंट कैसा होगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। तब जाके वो जब एडल्ट होगा तो कई सारे उसमें कई सेगमेंट्स ऐड हो चुके होंगे, है ना। कई बार मोल्टिंग होगा, कई बार इसमें क्या है सेगमेंटेशन बढ़ता जाएगा, ऐड होता जाएगा, मेटामॉर्फोसिस होगा, तो ये सारा चीज आपको देखने को मिलता है। तो एनामॉर्फिक और एपिमॉर्फिक समझ गए होंगे, समझ गए होंगे। देन उसके बाद हम ये क्या लिखा है, the rest they acquire later, ठीक है। अब बाकी जो बचे वो बाकी बाद में उन्होंने एक्वायर करा। देन एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे जियोफाइलस और स्ट्रिग में स्ट्रीगैमिया है और स्कोलोपेंड्रा है, थियो थियोटॉप्स है, लिथोबियस है, है ना, स्क्यूटिग्रा है, and young ones do not possess the full complement. ये सारे स्पीसीज जो है इसके यंग वंस जो होते हैं, बच्चे होते हैं, वो क्या है उसमें पूरा सेगमेंट्स आपको देखने को नहीं मिलेगा जब वो हैच हो रहे होते हैं, अंडे से बाहर निकल रहे होते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा है एडल्ट के पास 15 पेयर ऑफ लेग्स होते हैं, ठीक है। आ, आ, जो बच्चे होते हैं उनके आ, क्या है 15 पेयर ऑफ लेग्स नहीं होते, कम उसमें क्या होते हैं अपेंडेजेस और सेगमेंट्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे लिथोबियस देख सकते हैं आप, लिथोबियस कुछ इस तरीके से दिखता है, ये डार्क रेड कलर का है, है ना, ब्राउनिश रेड। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे अपेंडेजेस हैं और यहाँ पे बहुत लंबा सा यहाँ पे एंटीना है, तो काफी इसमें क्या है ये पीछे में आप देख सकते हैं ये जस्ट ये क्या आता है फॉर्सिक्यूल है ना ये।
पॉइजन वगैरह इंजेक्ट करने के लिए। वैसे तो इनके इधर भी होता है, मैक्सी पेड में भी होता है, है ना, मैक्सी पेड में भी होता है, एंड देन यहाँ पीछे में भी आपको देखने को मिलता है। ये वाला आपका हो गया स्क्यू, स्क्यू टिग्रा हो गया, ठीक है। तो ये सारे आपके क्या हैं, चिलोपोडा के आ, क्लास के मेंबर्स थे। देन इसके बाद हम आ जाते हैं क्लास टू डायप्लोपोडा। डायप्लोपोडा में आपको वैसे मिलिपेड्स मतलब सेंटी मतलब क्या है, चिलोपोडा में हमें सेंटीपेड्स मिलते थे, इसमें आपको क्या मिलेंगे, मिलीपेड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। विच आर कैसे होते हैं, नॉक्टर्नल होते हैं, यानी इसमें क्या लिखा है, live beneath leaves, stones, bark, logs as well as the soil and in caves, ठीक है। ये आपको जस्ट बिल्कुल मिलीपेड्स, जैसे सेंटीपेड्स क्या है, स्टोन के नीचे, बार्क के नीचे, लॉक के नीचे रहते थे ना, ये भी आपको क्या है, पत्तियों के नीचे, स्टोन के नीचे, बार्क के नीचे, लॉक के नीचे, ये इस तरीके से आपको मिल जाएंगे, या गुफा उफा के अंदर मिल जाएंगे, है ना। तो ये सारे इस तरीके से मिलते हैं। देन यहाँ पे लिखा है एज द नेम इंडिकेट, जैसा कि इसका नाम है क्या है, डायप्लोपोडा है, तो इसमें जो लार्ज नंबर ऑफ आपको क्या है, लेग्स मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि उसमें आपको क्या है, क्या था कि एक सेगमेंट में आपको पेयर ऑफ क्या है थे, लेग्स या अपेंडेजेस देखने को मिलते थे, है ना। इसमें थोड़ा अलग टाइप का देखने को मिलेगा, इसमें ज्यादा लेग्स मिलेंगे इसको। देखिए मैं बताता हूँ कैसे मिलेंगे। दे आर मोस्टली सिलेंड्रिकल, ये कैसे होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, ऐसा नहीं है कि वेंट्रली फ्लैटनेड होते हैं। ये क्या होते हैं, क्या है, सिलेंड्रिकल शेप होता है इनका, बिल्कुल ऊपर से एकदम कर्व्ड मिलेगा देखने को। और ये अबेंडेंट एबंडेंट स्पीसीज हैं, कहाँ पे, ट्रॉफिक रीजन में काफी ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। ट्रॉपिक, ट्रॉपिकल रीजन तो हमारा भी है, है ना, तो हमारे यहाँ भी क्या है, काफी जगह पाया जाता है। इसे हम राम जी का घोड़ा भी कहते हैं इसको, है ना। बहुत छोटे-छोटे इस तरीके से सेगमेंट्स होते हैं और वो सहतूत के पेड़ों के पास ही ज्यादातर मिलते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, मिलीपेड्स कहते हैं। सेंटीपेड्स थोड़े से जहरीले होते हैं, मिलीपेड्स शायद जहरीले नहीं होते, देखते हैं क्या होते हैं क्या नहीं। They vary in size from two M M, क्या है ये दो एम एम इनका साइज होता है। पॉलीजेनस जो है एक मिलीपेड्स का यहाँ पे एक उदाहरण है पॉलीजेनस, जिसके क्या, जिसका साइज होता है थर्टी सेंटीमीटर लगभग लगभग। और क्या है ये स्पायरोस्ट्रेपस, है ना, आ, ये भी आपका क्या है यहाँ पे होता है, Polyxenus nearly as in Spirostreptus. And distinguishing feature of diplopods, जिससे हम क्या है एक तरीके से अंतर कर सकें अदर, अदर क्या कहते हैं स्पीसेस से, है ना, अदर क्लासेस से। तो इसमें कौन सा फीचर है, तो डायप्लोपोड में क्या है प्रेजेंस जो है डायप्लो सेगमेंट। डायप्लो सेगमेंट क्या हो गया भाई, क्या होता है ये, तो डायप्लो सेगमेंट क्या होता है, जस्ट इस तरीके से एक सेगमेंट है। अब ये एक सेगमेंट क्या होता है कि ये दो सेगमेंट में इस तरीके से डिवाइडेड होता है, इस तरीके से, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, डायप्लो सेगमेंट। और इसके प्रत्येक सेगमेंट ऐसे ही होंगे, ठीक है, इस तरीके से ही होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से डायप्लो सेगमेंट देखने को मिलेगा। एंड देन क्या लिखा है, फॉर्म्ड बाय द फ्यूजन. क्या है कि इसमें दो सेगमेंट जो है आपस में फ्यूज हो जाते हैं एंड देन क्या बना लेते हैं, डायप्लो सेगमेंट बना लेते हैं। यहाँ पे लिखा है टू ओरिजिनली सेपरेट सेगमेंट, ठीक है। एंड देन क्या लिखा है, each diplo segment bear two pairs of ventral ganglia. इसके अंदर आपको क्या है, जितने भी आपके पेयर ऑफ क्या है डायप्लो सेगमेंट है, इसके अंदर आपको पेयर ऑफ गैंगेलिया देखने को uh, मिलेगा, ठीक है। गैंगेलिया जस्ट वो सेंस uh, क्या कहेंगे, सेंसरी, हाँ, नर्व सेंसरी सेल्स होते हैं इसके अंदर, है ना।
न्यूरॉन सेल होते हैं ना। देन उसके बाद हम बात कर लें यहाँ पे, और क्या रह गया, टू पेयर ऑफ लेग हो जाएगा यहाँ पे, है ना, दो दो पेयर ऑफ लेग मिल जाएगा इस तरीके से, ठीक है। एंड उसके बाद और क्या है, यहाँ पे पेयर ऑफ ऑस्टिया मिल जाएगा हार्ट, हार्ट में, है ना। एंड यहाँ पे क्या लिखा है, टू पेयर ऑफ स्पाइरिकल्स भी मिल जाएंगे, स्पाइरिकल्स के भी दो पेयर मिलेंगे। और यहाँ पे हेड जो है बियर करता है pair of large chitinous mandible. Head के पास क्या है, एक लार्ज काइटिनोस मैंडिबल मिलेगा, और जो कि फ्यूज होता है पेयर ऑफ मैक्सिला कॉल्ड, अ, क्या कहेंगे इसको, ग्नेथो, अ, ग्नेथोचिलेरियम, ठीक है, ग्नेथोचिलेरियम कहेंगे इसको, ठीक है। जस्ट ये क्या होता है, हेड वाल, हेड के पास होता है, है ना, लार्ज काइटिनस मैंडिबल होता है जो कि फ्यूज होता है किससे, मैक्सिला से फ्यूज्ड होता है, इसको हम कहेंगे ग्नेथोचिलेरियम। दिखा दूं ग्नेथोचिलेरियम, तो यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ ये देखिए, ये जस्ट हेड के पास होता है, ये जस्ट ये क्या है, दो मैक्सिला कुछ मतलब इस तरीके से फ्यूज होते हैं मैक्सिला और मैंडिबल, है ना। तो देन ये क्या बनाते हैं, ग्नेथोचिलेरियम बना लेते हैं। यहाँ पे स्टाइप्स, लैमिनिया, लिंगनस, मेंटम, ये कुछ पार्ट्स हैं इसके, ठीक है। एंड, uh, हाँ मैंडिबल्स। एंड उसके बाद देखिए क्या है, सेकंड पेयर ऑफ मैक्सिला जो है वो एब्सेंट होता है, ठीक है, क्योंकि आपको क्या है, जो पिछले ऑर्गेनिज्म थे उसमें दो दो मैक्सिला पेयर ऑफ मैक्सिला देखने को मिलते थे, लेकिन इसमें एक ही मैक्सिला रहता है, एक मैक्सिला एब्सेंट होता है, और वो भी रहता है, वो भी मैंडिबल्स के जाके, अ, के साथ कंबाइन हो जाता है इसमें। फर्स्ट सेगमेंट जो है इसमें क्या है, हेड जो होता है वो लेगलेस होता है, यानी उसको हम क्या कहेंगे, कोलम कहेंगे। क्या कहेंगे, C O double L U M, column क्या, जो फर्स्ट पेयर है, ठीक है, फर्स्ट पेयर है किसका, सेगमेंट का, फर्स्ट पेयर ऑफ सेगमेंट जो है, सेगमेंट है ना, फर्स्ट सेगमेंट है, पेयर कह रहा हूँ, सेगमेंट, वो क्या होगा, लेगलेस होगा। क्या होगा, लेगलेस, ठीक है, याद रखिएगा लेगलेस होगा, वहां पे लेग्स नहीं होंगे, ठीक है। जस्ट हेड के बाद, हेड के बाद जो पहला पेयर, ये क्या कहते हैं, अ, पहला सेगमेंट होगा। कोलम जो है यहाँ पे लिखा है is not a diplo segment, column जो होगा उसमें वो डायप्लो सेगमेंट देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद के जितने भी आपके सेगमेंट्स होंगे वो डायप्लो सेगमेंट होंगे, ठीक है। इसके आगे हेड होता है, ठीक है, यहाँ पे लेग नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको लेग्स देखने को मिलेंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से देखने को मिलेंगे। एंड देन इसमें लिखा है सेकंड, थर्ड और फोर्थ सेगमेंट है वो क्या कैरी करते हैं, वन पेयर ऑफ लेग्स, ठीक है। यहाँ पे मैंने डबल बना दिया है, यहाँ पे पहला, दूसरा, है ना, और चौथा, इसमें दो मिलेगा डायप्लो सेगमेंट में, और चौथा वाला जो है आपका इसमें क्या मिलेगा, पेयर ऑफ लेग्स देखने को, वन पेयर ऑफ लेग्स ही देखने को मिलेगा, ठीक है, दूसरा, तीसरा और चौथा, ठीक है, दूसरा, तीसरा, चौथा, हाँ, क्या बना दिया मैंने, एक ही मिलेगा भाई, एक ही पेयर, वन पेयर ही मिलेगा, है ना, बाकी उसके बाद डबल वाला बनेगा। देन उसके बाद, अ, यहाँ पे और क्या है, अ, और क्या है, और क्या है, इन सब मिलीपेड्स, कुछ मिलीपेड्स ऐसे होते हैं जिसमें लास्ट फाइव जो सेगमेंट है वो क्या हो सकता है, लेगलेस हो सकता है, यानी जो लास्ट वाला जो, अ, क्या होगा सेगमेंट होगा उसमें क्या होगा, लेग प्रेजेंट नहीं मिलेंगे, है ना। एंड यहाँ पे ट्रंक जो है एंड कहाँ होता है, टेल्सन में, यानी पीछे में एक पूंछ सी स्ट्रक्चर होती है, टेल्सन जैसी स्ट्रक्चर, है ना, जस्ट वहां पे एंड होता है, विच इज द क्या लिखा है, at the base of which that the anus open, जहां पे क्या होता है एनस उसका ओपन होता है, वहीं पे उसका क्या है आपको टेल्सन मिलेगा देखने में। एक्सोस्केलेटन जो है इसमें मिलीपेड्स में वो कैसा होता है, इम्प्रेग्नेटेड, uh, विथ कैल्शियम कार्बोनेटेड, कैसा किसका बना होता है, किस मतलब किससे बना होता है वो, कैल्शियम कार्बोनेट से, सी ए सी ओ थ्री से बना होता है, ठीक है। देन और क्या रह गया, हाँ यहाँ पे फिर से थोड़ा सा स्ट्रक्चर दिखाया गया है, ये आप देख सकते हैं ऊपर वाला जो ये सेगमेंट है, सेगमेंट का पार्ट टेरगम कहलाता है, नीचे वाला स्टर्नम कहलाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं, अ, पोर ऑफ रेपू रेपुगेनेटोरियल ग्लैंड भी यहाँ पे मिलेगा इस साइड से, और प्लूरोन ये वाला जो स्ट्रक्चर है, जस्ट ये क्या है, ये जो टैग, अ, टेरगम है और स्टर्नम है, जस्ट इसके क्या है थोड़े से, अ, क्या होते हैं एक्सोस्केलेटन होते हैं, है ना। एंड देन प्लूरोन जो है थोड़ा सा इसको क्या है, अ, मूवमेंट में हेल्प करने की, अ, सॉफ्ट होता है ये वाला, यहाँ, यहाँ पे जो होता है ना स्ट्रक्चर प्लूरोन, ये काफी ज्यादा सॉफ्ट होता है, जस्ट इसको मूवमेंट में हेल्प करता है। यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूरोज भी देख सकते हैं इस तरीके से, ये जो, अ, डायप्लो सेगमेंट है तो यहाँ पे बीच-बीच में गड्ढे-गड्ढे से देखने को मिलते हैं, और प्रत्येक सेगमेंट्स में आप देख रहे हैं डायप्लो सेगमेंट में दो-दो क्या है, टू टू पेयर ऑफ क्या है, अ, स-, अपेंडेजेस देखने को मिल रहे हैं, है ना। ये डायप्लो सेगमेंटेशन देख लिया आपने। देन उसके बाद हम आ जाते हैं मिलीपेड्स जो है जनरली क्या होते हैं, हार्बीवोरस होते हैं। अभी हमने सेंटीपेड्स के बारे में पढ़ा तो वो क्या होते हैं, कार्निवोरस। देखिए आपका अगर डिफरेंस पूछ लिया जाए मिलीपेड्स और सेंटीपेड्स में तो आप कुछ इसी तरीके से क्या है इनमें डिफरेंस देखोगे, है ना। जैसे कि उसमें जो सेगमेंटेशन था वो, अ, सिंगल सेगमेंट था, अ, मतलब, अ, बट, अम, सि-, सिंगल सेगमेंट था, इसमें क्या है डायप्लो सेगमेंट देखने को मिलता है। वो क्या था, कार्निवोरस था तो, तो हार्बीवोरस था, है ना। और भी बहुत सारी चीजें लिख सकते हो, है ना। जैसे जैसे मैं बताता जाऊंगा वैसे, अ, पढ़ता जाऊंगा वैसे वैसे बताता भी जाऊंगा आपको। यहाँ पे लिखा है, अ, किस पे फीड करते हैं, तो डिकम्पोजिंग वेजिटेशन, जो भी आपके सड़े गले पदार्थ पत्तियां वगैरह होती है उनको ही डिकम्पोज करती है। जैसे कि सहतूत के पेड़ों पे काफी ज्यादा होते हैं ये, ठीक है, वो वहां पे पत्तियां वगैरह भी खाते हैं। यहाँ पे लिखा है the food moisten by the slave, uh, salivary, uh, secretion, ठीक है, फूड को मॉइस्चन किस तरीके से करते हैं वो, तो वो सलाइवा क्या करते हैं, सेक्रेट करते हैं, है ना, scraped by the mandibles, mandibles के थ्रू, और क्या करते हैं, अ, स्क्रैप्ड करते हैं, जस्ट वो काटते हैं एंड देन उसके बाद वो खा जाते हैं। यहाँ पे लिखा है सम मिलीपेड्स क्या है, जो प्लांट के जूस पे फीड करते हैं, यानी पत्तियों के नीचे होते हैं ना छिपे, तो वो जस्ट प्लांट का क्या है जूस को सक कर रहे होते हैं। कुछ है कि जो कार्निवोरस है जो कि प्रेडेट करते हैं इंसेक्ट्स को, जो कुछ रेयर है एक तरीके से मान सकते हैं हम, जो कि अर्थवॉर्म हो गया, है ना, सेंटीपेड्स हो गया, इंसेक्ट हो गया, इन पे डिपेंडेंट होते हैं, है ना, मिट्टी में होते हैं और अर्थवॉर्म को खाते हैं, अ, एक तरीके से।
प्रिडेट करते हैं। देन उसके बाद रेस्पिरेशन की बात करें तो इसमें भी ट्रैकल सिस्टम आपको देखने को मिलेगा और डायप्लो सेगमेंटेशन तो देखने को मिलता है यहाँ पे has two pair of spiracle और जितने भी डायप्लो सेगमेंट है उसमें क्या है टू पेयर्स ऑफ आपको स्पाइरेकल्स मिलेंगे। जैसे कि ये डायप्लो सेगमेंट है एक, है ना, तो यहाँ पे आपको टू पेयर ऑफ क्या है स्पाइरेकल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसी के थ्रू आपका गैसेस एक्सचेंज होता है। एंड उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है स्पाइरल इन द स्टर्नम, और वो भी स्टर्नम वाले रीजन में होगा। टर्गम स्टर्नम, स्टर्नम जस्ट नीचे वाला रीजन होता है, वेंट्रल वाला रीजन होता है, तो वेंट्रल, वेंट्रल वाले रीजन में आपको मिलेगा। देन उसके बाद यहाँ लिखा है there is a tubular heart. Heart कैसा होगा इसमें, ट्यूबुलर होगा, यानी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर में उसका क्या होगा, हार्ट होगा। And, uh, blindly posteriorly but continues anteriorly as an aorta, ठीक है। आपका क्या है, ये एंड कहाँ होता है, तो ये आपका, अ, पोस्टीरियर एंड में आपका क्या होता है, पोस्टीरियर यानी जो लास्ट वाला जो एनस वाला जो पार्ट है वहां पे एंड हो जाता है। एंड स्टार्ट कहाँ से हो रहा होता है, तो वो अरोटा के फॉर्म में स्टार्ट हो रहा होता है, वो जस्ट, अ, एंटीरियर रीजन से यानी हेड वाले रीजन से स्टार्ट हो रहा होता है, है ना। एक्सक्रीशन की बात करें तो उसके पास पेयर ऑफ मैल्फेजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं जिसके थ्रू वो क्या करता है, टॉक्सिक सब्सटेंस को कलेक्ट करके एनस तक, अ, एनस कह रहा हूँ, जो क्या है एलिमेंट्री कैनाल है उसमें पहुंचाता है एंड देन एनस के थ्रू वो एक्सक्रीट हो जाता है। कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता इनमें, मतलब एक एक्सक्रीट करने के लिए। ए, अम, देन बात करें आईज जो है इनमें कैसा होता है, जनरली एब्सेंट होता है, पर बट कुछ ऐसे होते हैं जो कि ऑसली लाइक ऑसली होते हैं ना, ऑसली जो कि आपके दो या फिर अस्सी, अ, नंबर्स में हो सकते हैं, ठीक है, टू या टू से, टू टू एटी नंबर्स में हो सकते हैं। ऑसली जस्ट फोटो रिसेप्टर होता है, इसके बारे में मैंने बताया। टैक्टाइल्स हेयर होते हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट हेयर होते हैं, अ, कॉनिकल प्रोजेक्शन इनमें बना होता है ना एंटीना में, तो वो जस्ट वो क्या है कीमो रिसेप्टर होता है, यानी वो क्या होता है जस्ट केमिकल को रिसेप्ट कर सकते हैं, है ना, कौन सा, अ, सब्सटेंस में क्या है क्या नहीं है, जस्ट उससे वो पहचान सकते हैं साइंटिफिक। एंड उसके बाद यहाँ पे ऑर्गन ऑफ टोमोस, टोमोसवेरी, ठीक है, तो ये कहाँ से होता है, तो ऑर्गन ऑफ टोमोसवेरी से होता है, मतलब प्रेजेंट होता है इसमें, अ, जो कि मिलीपेड्स में भी आपके होते हैं, है ना, म-, मतलब मिलीपेड्स में होते हैं और सेंटीपेड्स में भी होते हैं आपके टोमोसवेरी, ठीक है। सो टोमोसवेरी मैंने बताया था, जस्ट वो वाइब्रेशन को क्या कर लेते हैं, कैप्चर कर लेते हैं, पता कर लेते हैं वाइब्रेशन से कि सामने हमारे खतरा है या जो भी है वो पता कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा है pair of long fuse tubular ovaries present होते हैं ना, अ, जो आपके लॉन्ग इसमें क्या होते हैं ओवेरीज होते हैं, ट्यूबुलर ओवेरीज होते हैं जो कि फ्यूज होते हैं ना, क्या होते हैं फ्यूज होते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं। देन उसके बाद दो ओविडक्ट्स होते हैं जो कि ओपन होते हैं सेपरेटली इनटू ए पाउच, ठीक है, एक पाउच होता है डायरेक्टली वो क्या होते हैं एग्स को रिलीज नहीं करते, वो क्या है पाउच होता है लाइक आर्ट्रियम, जिसको हम आर्ट्रियम कहते हैं। क्या कहते हैं, जो पाउच होता है उसको हम एट्रियम कहते हैं, एट्रियम। अब देखो क्या होता है कि जो मेल होता है वो मेल भी डायरेक्ट नहीं भेजता, वो क्या है पैकिंग वैकिंग करके स्पर्म को क्या है जस्ट एक बॉल में इस तरीके से क्या करता है, स्पर्मेटोफोर जिसे कहते हैं ना, स्पर्मेटोफोर।
तो फोर, ठीक है, स्पर्मेटोफोर के फॉर्म में क्या होता है, जस्ट वो, अ, अ, गिफ्ट करता है एक तरीके से फीमेल को। यहाँ पे देख सकते हैं located at the third segment known as genital segment, ठीक है। ये वाला जो आपका जो यहाँ पे ओविडक्ट कहाँ पे मिलेगा, तो जस्ट ये आपको मिलेगा सेपरेटली पाउच होता है उधर, आ, ये आपका एट्रियम कहलाता है और ये लोकेटेड होता है थर्ड सेगमेंट में, जिसको हम जेनिसल सेगमेंट भी कहते हैं। टेस्टिस का होता है, मेल वाले की बात कर रहा हूँ मैं, तो मेल में आपका टेस्टिस होता है आपका as a pair of structure, ठीक है, उसमें भी आपका पेयर्ड स्ट्रक्चर होगा विद ट्रांसफर कनेक्शन, ठीक है, ट्रांसफर कनेक्शन देखने को मिला है। In male the sperm ducts कैसा होता है, ओपन होता है on the base of the second pair of leg, ठीक है, सेकंड पेयर ऑफ जो लेग है वहां पे उनका स्पर्म क्या होता है, ओपन होता है। मिलीपेड जो होते हैं वो क्या करते हैं, फैब्रिकेट करते हैं, यानी क्या होता है, थोड़ा सा साज सज्जा कर देते हैं, एक तरीके से फैब्रिकेशन कर देते हैं और क्या बना लेते हैं, स्पर्मेटोफोर्स बना देते हैं। मैंने बता दिया था स्पर्मेटोफोर क्या होता है, स्पर्मेटोफोर, फिर उसके बाद वो स्पर्म ट्रांसफर करते हैं। As in centipede there are courtship behaviour prior to mating, ठीक है, उसमें कुछ कोर्टशिप बिहेवियर देखने को मिलेगा, है ना, कुछ इस तरीके से, आ, क्या होंगे, सेंटीपेड्स दो एक साथ आएंगे, देन उसके बाद वहां पे क्या है, कॉपुलेशन देखने को मिलेगा, मेटिंग देखने को मिलेगा। जस्ट वो मोस्ट ऑफ मिलीपेड्स क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं पार्थेनोजेनेटिकली, यानी काफी समय देखा गया है कि भाई जो सेंटीपेड्स है वो आपस में क्लोज नहीं आते, मेल एंड फीमेल। देन क्या होता है कि उनके अंदर जो ओव्यूल, ओव्यूल कह रहा हूँ, ओवम है, वो क्या है, एग्स जो है वो अपने आप फर्टिलाइज हो जाते हैं, है ना, पैर्थेनोजेनेटिकली, मतलब फर्टिलाइज हो जाता है वो, देन उसके बाद वहां से भी ऑर्गेनिज्म आपका बन जाता है, ठीक है। तो पैर्थेनोजेनेटिकली भी होता है और सेक्सुअली भी क्या होते हैं, फर्टिलाइजेशन इनमें देखने को मिलता है। देन बात कर ले हम डेवलपमेंट जो है इसमें कैसा देखने को मिलेगा, एनामॉर्फिक देखने को मिलेगा। मैंने बताया था जब इसमें से अंडे से बच्चे निकलेंगे, हैच आउट होंगे, तो देन उसमें से क्या होगा कि प्रॉपर डेवलपमेंट आपको क्या है, अ, उसके यंग स्टेज में आपको देखने को नहीं मिलेगा, उसमें वेरियस स्टेज को फॉलो करेंगे, देन उसके बाद वो जब एडल्ट होंगे तो काफी सारे उसमें सेगमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद इसमें लिखा है egg which the hatch after the several week produce young ones with only three pairs of leg, ठीक है। यहाँ पे लिखा है एग जो है वो हैच होता है, काफी वीक लग जाते हैं उसमें प्रोड्यूस, और जब वो प्रोड्यूस करता है यंग वंस को तो उसमें क्या है, only three pair of leg ही देखने को मिलते हैं, यानी थ्री पेयर ऑफ लेग उसके सेगमेंट में देखने को मिले, ज्यादा उसमें लेग्स नहीं देखने को मिलते हैं। अ, आप में से किसी ने देखा हो तो देखा हो, मैंने भी नहीं देखा है वैसे तो, मैंने बस एडल्ट क्या कहते हैं मिलीपेड्स को देखा है, ठीक है, वैसा हमने छोटे बालक को नहीं देखा है। देन यहाँ पे देख सकते हैं एंड सेवन सेगमेंट जो है, यहाँ पे क्या लिखा था, हाँ, three pair of legs and seven segments देखने को मिलता है, ठीक है, थ्री पेयर ऑफ लेग मिलेगा और सेवन सेगमेंट्स ही देखने को मिलेगा, ठीक है। पहला और आपका क्या कहते हैं लास्ट के दो या तीन मेरे ख्याल से वो होते हैं ना, जिसमें आपके क्या होते हैं लेग्स नहीं होते हैं, तो कुछ इस तरीके से एडिशनल लेग्स जो है वो क्या है, and segmented are added each the moult, ठीक है। तो मैंने बताया जब उसमें माउल्टिंग प्रोसेस होता है तो देन उसमें एडिशनल सेगमेंट्स हो गया या एडिशनल लेग्स हो गया, वो उसके मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस जब वो करता है तब उसमें आपको, अ, क्या है उसमें का-, कई सारे, अ, स्टेजेस में वो क्या है ऐड होता हुआ दिखेगा, ठीक है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। देन उसके बाद यहाँ पे, अ, इनडायरेक्ट तो नहीं कहेंगे, लार्वल स्टेज तो जस्ट वाटर एक्वेटिक एनिमल में होता है ना, तो जो भी है मॉल्टिंग होने के बाद उसमें कई सारे क्या है अपेंडेजेस ऐड होते रहते हैं और सेगमेंट्स ऐड होते रहते हैं। एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे, यहाँ पे पहला एग्जांपल दे रखा है पॉलीजेनस। देख लीजिए पॉलीजेनस कैसा होता है, कुछ इस तरीके का होता है। आपने कभी लाइफ में देखा हो तो देखा हो, मैंने भी नहीं देखा पॉलीजेनस को। एंड यहाँ पे लोफोप्रोक्टस जो कि आपके कैसे होते हैं, काफी छोटे होते हैं, मिनट लिखा है, एंड सॉफ्ट इंटेगुमेंट, और इसका जो इंटेगुमेंट होता है, स्किन होता है, काफी ज्यादा सॉफ्ट होता है। एंड इंटेगुमेंट के ऊपर स्केल भी होता है ना, स्केल लाइक सीटा, सीटास भी प्रेजेंट होता है, है ना। थर्टीन टू सेवनटीन पेयर जो है वहां पे लेग प्रेजेंट होते हैं। एंड उसके बाद मतलब थर्टीन से लेके सेवनटीन पेयर ऑफ लेग्स क्या होते हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं, और कोई भी गोनोपोड्स नहीं होता, है ना। जहाँ पे क्या होता है गोनोपोड्स यानी वैसा एरिया जहाँ पे क्या होता है, अ, जहाँ एक्सक्रीटरी और आपका क्या है एक्सक्रीट भी एक ही जगह से कर रहा हो और जो सेक्सुअली, अ, क्या कह रहे हैं एग हैच आउट कर रहे हो एक ही जगह से, तो इसमें आपका क्या है गोनोपोड्स नहीं होता है। डिस्ट्रीब्यूशन इसका जो है वर्ल्ड वाइड देखने को मिलेगा, यानी ये पूरी दुनिया में आपको मिलेंगे, है ना। क्योंकि यहाँ पे मैंने बताया था ट्रॉपिकल और आपका कौन सा रीजन है, इक्वेटोरियल, क्या बताया था, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जो भी है, ये सभी रीजन में आपको मिलते हैं। देन यहाँ पे लिखा है, अ, ग्लोमेर, ग्लोमेरिडेस्मस जो है और स्फेरोथेरियम हो गया। एंड उसके बाद ये आपका कहाँ पे है, यहाँ पे कहाँ है, हाँ ये देख लीजिए, ये कुछ इस तरीके से दिखते हैं, मालूम भी नहीं पड़ेगा कि ये क्या है, कीड़े से हैं, है ना। ए, ये क्या है, स्फेरोथेरियम एंड ग्लोमेरिस, ठीक है। ये ग्लोमेरिस इस तरीके से दिखते हैं, है ना। इसमें कई सारे सेगमेंट्स देखने को मिल रहे हैं, इसमें भी कई सारे सेगमेंट्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये जस्ट ये कीड़े नहीं कहेंगे हम, इसको मिलीपेड्स ही कहेंगे, कीड़े तो हम बाद में पढ़ेंगे, अ, अलग स्पेसिफिक क्लास में। तो यहाँ पे और क्या लिखा है, एंड द पिल मेलिपेड, जिसको हम ग्लोमरस कहते हैं, ग्लोमेरिस, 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 ग्लोमेरिस नहीं मिल रहा है, हाँ ये रहा, ये पील की तरह दिखता है, बिल्कुल एकदम गोली की तरह, है ना, इसलिए इसको हम पिल मेल क्या कहते हैं, मेलिपेड कहते हैं। एंड ये क्या है, आज टार्गल प्लेट्स, इसमें क्या है, अ, एक तरीके से टर्गल प्लेट्स को फॉर्म करता है, ठीक है, इसमें टर्गल प्लेट होता है इसके अंदर। देन उसके बाद, अ, ये क्या लिखा है, लास्ट टू पेयर जो है इसका लेग जो है मॉडिफाइड होता है क्लैस्पिंग के लिए, है ना, क्लैस्प करने, झपटने के लिए एक तरीके से कहते हैं ना, मतलब पकड़ के रखने के लिए, क्लैस्प जकड़ के रखने, तो उसको हम क्लैस्पिंग कहते हैं। एंड यहाँ पे पॉलीजोनियम लिखा है, नेरकस लिखा है, नेरसियस है, सॉरी नेरसियस है, राइनोस्राइकस है, एंड इसके बाद क्या है, स्पायरो स्ट्रेप्टस है, ठीक है। ये भी आपके कुछ स्पीसेज हैं। और भी आपका जुलूस है, जुलूस, जुलूस जिसके बारे में बात कर रहा था, राम जी का घोड़ा कहते हैं इसे, है ना, जुलूस कहते हैं। जस्ट ये आपके सहतूत वगैरह के पेड़ के पास होते हैं। ऑर्थोपोरस हो गया, ब्लैनी ब्लैनुअलस हो गया, है ना, कॉर्डियोमा हो गया, ये कुछ आपके स्पीसीज हैं मिलीपेड्स के। Have one two pair of legs, इनके क्या है, अ, एक या फिर दो पेयर ऑफ लेग मिल जाएंगे located at the seventh segment में, है ना। मॉडिफाइड एज अ गोनोपॉड्स, यहाँ पे भी क्या है, गोनोपॉड्स का फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा फॉर स्पर्म ट्रांसफर, ठीक है, स्पर्म ट्रांसफर करने के लिए। एंड यहाँ पे कुछ और स्पीसीज है, Polydesmus oxydus, flat black, flat back and lateral tergal keels, है ना, इसमें आपको गोनोपॉड्स प्रेजेंट मिलते हैं। एंड अदर एग्जांपल्स की बात करें तो क्लाइडो, अ, गोनो एंड कॉर्डी, कॉर्डियोमा, ठीक है, तो कुछ स्पीसीज ये भी हो गए आपके, देख सकते हैं यहाँ पे। स्पायरोस्ट्रेप्टस देख सकते हैं, जुलूस तो दे ही नहीं रखा, जुलूस आपके, अ, किसमें होगा, किसमें होगा, प्रैक्टिकल वाले बुक में होगा, है ना। ये पॉलीजोनियम देख सकते हैं। तो कुछ से रेयर स्पीसीज आपने देखे होंगे, कुछ नहीं देखे होंगे, कुछ बहुत से रेयर स्पीसीज है ना। देन इसके बाद हम बात करें क्लास थ्री की, तो क्लास थ्री में आपका आता है पोरोपोडा आता है। इसमें आपके कैसे होते हैं स्पीसीज, तो इसमें स्मॉल ग्रुप ऑफ यूनिरामियंस कहते हैं, यानी इसमें जो ग्रुपिंग है काफी कम ही आपको इसमें स्पीसीज देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप। एंड यहाँ पे लगभग लगभग 500 स्पीसीज आपको इसमें से पोरोपोड्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। मतलब प्रजाति जो है इनकी, इसमें 500 तरह के स्पीसीज पाए जाते हैं, ऐसा नहीं कि 500 नंबर ऑफ स्पीसीज पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसा इसमें 500 वैरायटी पाई जाती है इनकी पोरोपोड्स की। यहाँ पे देखिए क्या है, द मिनट ऑर्गेनिज्म में होता है ये, है ना, लगभग लगभग डेढ़ मीट एम एम का होता है, काफी छोटा होता है भाई, डेढ़ एम एम तो आप देख भी नहीं पाओ, ऐसा होता है, है ना। लेंथ की बात करें, चींटी की तरह होता है बिल्कुल, है ना। लिव इन, uh, लीफ मोल्ड, uh, और इन सॉइल, ठीक है, डेट्रिटस होता है ये, है ना, मिट्टी के अंदर रहता है ये। तो ये क्या है, लीफ मोल्ड या फिर क्या है, सॉइल के अंदर मिलेगा आपको, छोटा होता है काफी। बॉडी इसकी 11 सेगमेंटेड होती है, है ना, 11 सेगमेंटेशन, कभी-कभी 9 भी मिल जाता है इसमें, 9 नहीं, 9 ऑफ देम बियर है पेयर ऑफ लेग्स, ठीक है, मतलब 9 बियर क्या है, पेयर ऑफ लेग्स मिल जाएंगे, और क्या है, सेगमेंट्स कितने मिल जाएंगे, एट नहीं 11 सेगमेंट्स मिल जाएंगे। देन फर्स्ट जो है, फर्स्ट और 11 सेगमेंट आपका लेगलेस होता है, ठीक है, पहला और सातवां याद रखिएगा लेगलेस होता है, उसके अंदर लेग प्रेजेंट नहीं होते हैं। टर्गल प्लेट्स होते हैं आर वेरी लार्ज, ठीक है, काफी बड़े होते हैं टर्गल प्लेट्स इसके अंदर। एंड, uh, ओवरलैपिंग, uh, एडजेसेंट सेगमेंट, एक तरीके से जो उसके सेगमेंट होते हैं एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे होते हैं। एंड कोलम, कोलम मैंने बताया था जहाँ पे लेग्स नहीं होते वो वाला रीजन है ना, यहाँ पे बताया भी गया था, कहाँ बताया था, कौन से रीजन में नहीं होता, इलेवंथ और इलेवंथ और फर्स्ट वाले लेगलेस होता है, तो उसको हम कोलम कहेंगे। तो इसके जो पोरोपोड्स के जो कोलम है वो कैसे होते हैं, इनकॉन्स्पिकुअस होते हैं डोर्सली बट एक्सपेंडेड वेंट्रली, लेकिन वेंट्रली एक्सपेंडेड भी होते हैं ये। हेड कैसा होता है इनका, तो साइड, ईच साइड है सेंस ऑर्गन, ठीक है, प्रत्येक के पास एक सेंस ऑर्गन होता है, पैल्प होता है, है ना। And comparable the organ of Thomas, Thomas ठीक है, और इनके पास, आ, एक ऑर्गन ऑफ टोमोसवेरी भी होता है, जस्ट ये भी वाइब्रेशन को, आ, पहचान लेते हैं। एंटीना कैसा होता है इनका, बायरेमोस होता है, एंटीना बायरेमोस होता है, ठीक है, एक होके कुछ इस तरीके से डिवाइड हो जाता है, ठीक है, बायरेमोस, ठीक है।
ब्रांच्ड हो जाता है, ऐसे सिंगली आता है और ऐसे ब्रांच्ड हो जाता है, इसलिए बायरामोस कह रहे हैं हम। And one branch end of a single flagellum and other in the two flagella club shaped sensory structure. इसमें लिखा है एक जो ब्रांच है वो क्या है, सिंगल फ्लैगलम होगा, पहला जो क्या होगा सिंगल फ्लैगलम होगा, and other in two flagella are shaped club shaped sensory structure होता है इसका। पोरोपोड मोस्टली फीड किस पे करते हैं, तो मैं बता दूं फीस्ट करते हैं ये जस्ट डीकम्पोजिंग प्लांट टिश्यू, ठीक है, क्योंकि मिट्टी में होते हैं, मिट्टी में प्लांट गिरता है, ये पौधे की पत्तियां गिरती है और वो पत्तियों से ही फीड करते हैं खुद को। हार्ट और ट्रैकिया कैसा होता है, यूजुअली अब्सेंट होता है इसके अंदर, हार्ट और ट्रैकिया, यानी किसी भी प्रकार से उसमें जो ब्लड का जो सर्कुलेशन जो हो रहा होता है, पंप हो रहा होता है, वो हार्ट नहीं होता इसमें, काफी छोटा होता है ना, और ट्रैकिया भी नहीं होता है, है ना, तो कुछ और होगा सिस्टम इसके अंदर, इसमें पता नहीं दिया है कि नहीं दिया है। तो ये एब्सेंट होते हैं owing to the small size of the organ, ठीक है, क्योंकि उसके जब वो छोटा होता है ना साइज, तो इसमें ये सारी चीजें एब्सेंट होती है। देन इसके बाद लिखा है थर्ड ट्रंक जो सेगमेंट है, इसमें जेनिसियल सेगमेंट होता है, मतलब थर्ड ट्रंक जो सेगमेंट है उसमें जेनिसियल सेगमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपके जो भी है स्पर्म हो गए, एग हो गए, कलेक्ट होते हैं। देन स्पर्म ट्रांसफर कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है, यानी इसमें भी स्पर्मेटोफोर्स का फॉर्मेशन होता है, देन उसके बाद ट्रांसफर होता है। यहाँ पे डेवलपमेंट इसका एनामॉर्फिक होता है, यानी धीरे धीरे ये डेवलप होते हैं, एक बार में इनका जो यंग वन होता है हैच आउट होता है, तो वो तुरंत नहीं, अ, क्या होता है डेवलप हो जाता है, ये भी धीरे धीरे डेवलप होता है मिलीपेड्स की तरह। यहाँ पे एलो, अ, पोरस या फिर पोरो, पोरो, पोरोपस है, ये कुछ एग्जाम्पल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इनमें से मैंने कुछ स्पेसिमेन को मैंने लैब में देखा था जब मैं, आ, क्या है प्रैक्टिकल कर रहा था, तो आप भी जब कभी प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको भी ये सारे स्पीसीज दिखाए जाएंगे। देन उसके बाद क्लास फोर पे आ जाते हैं। क्लास फोर में आपका आ जाता है सिम्फाला। सिम्फाला जो है, सिम्फाइला जो है ये एक और प्रकार का आपका स्मॉल मायरोपोडस है, है क्या, मायरापोडस ग्रुप है, जिसमें आपको क्या है इंक्लूड लगभग लगभग 160 डिस्क्राइब्ड स्पीसीज मिलेंगे। इस ये जो है ज्यादातर इसमें सॉइल लिविंग फॉर्म होते हैं, डेट्रिटस होते हैं and living in leaf mounds as well, ठीक है। ये क्या है लीफ माउंट्स में प्रेजेंट होते हैं, पत्तियां जो होती है ना, पत्तियां के कटे पिटे, तो उसी में ये प्रेजेंट होते हैं। एंड देन उसके बाद आ, क्या लिखा है, द मेजरमेंट की बात करें इसकी, मेजर कितना है इसका, वन टू एट एम एम इनका लेंथ होता है, है ना। और ट्रंक जो बना होता है लगभग लगभग made of 114 segments but twelve, uh, twenty two tergal plates होते हैं, ठीक है। सेगमेंट्स इसमें काफी सारे होते हैं, 114 सेगमेंट्स होते हैं, लेकिन इसमें, अ, बात कर ले टर्गल प्लेट्स की तो बाईस, पंद्रह से लेके 22 आपके टर्गल प्लेट्स होते हैं। ओनली 12 सेगमेंट टर्गल प्लेट्स के बारे में नहीं पता तो आप फर्स्ट वाला पार्ट जरूर देखिएगा, मैं नहीं बताऊंगा इसमें। देन यहाँ पे देखिए क्या है, ओनली 12 सेगमेंट जो है bear a pair of legs each of and the 13 segment bear a pair of cerci और स्पिनरिस, ठीक है। जस्ट इसमें क्या होता है कि, अ, जो ट्वेल्थ सेगमेंट होता है वो बियर क्या करता है, पेयर ऑफ लेग्स, अ, और प्रत्येक में, एंड क्या लिखा है 13 सेगमेंट क्या है, अ, पेयर ऑफ सरकाई करता है, ठीक है। 13 सरकाई जस्ट वो सेंसरी स्ट्रक्चर होता है, सेंसरी ऑर्गन होता है ना।
तो वो बियर करता है वहाँ पे। देन थर्टीन सेगमेंट जो है also bear a pair of sensory hair, ठीक है, सेंसरी हेयर्स भी होता है उसके, जो कि हम क्या कहते हैं, ट्रिगोबोथेरिया कहते हैं, ठीक है, ट्रिगोबोथेरिया कहते हैं। और ये जो एनिमल है काफी तेजी से भागता है, है ना, थ्रू ह्यूमस, ठीक है, जो मिट्टी में जो ह्यूमस होता है उसमें क्या है, काफी तेजी से वो रन करता है। देन इसके बाद यहाँ पे ट्रंक की बात की गई है, तो trunk determinate the tiny telson, क्या है उसके अंदर, क्या है, टर्मिनेट होता है, मतलब नहीं होता है उसमें ट्रंक में टाइनी टेल्सन जो काफी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है। माउथ पार्ट जो है इसका पेयर ऑफ मैंडिबल्स मिल जाएगा एंड पेयर ऑफ मैक्सिला भी मिल जाएगा, है ना, and second pair of maxilla जो है फ्यूज्ड होता है टू फॉर्म लेबियम। लेबियम बनाने के लिए क्या है, लेबियम जस्ट अ लिप होता है ना जस्ट, तो वो क्या है उसको बनाने के लिए वो फ्यूज हो जाता है। देन उसके बाद पेयर ऑफ स्पाइरेकल्स ओपन, ठीक है, स्पाइरेकल्स भी होते हैं इसमें, है ना, जस्ट वो क्या कहते हैं गैसियस एक्सचेंज के लिए। इन uh, क्या लिखा, on each side of the head and the trachea arising from them supply only the three segment, first three segment. यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो प्रत्येक सेगमेंट है उसमें जो यहाँ पे ऑफ द हेड की बात की गई है, है ना, और ट्रैकिया की बात की गई अराइजिंग फ्रॉम द सप्लाई, मतलब पहले थ्री सेगमेंट से ही वो क्या है मोस्टली आपके एयर वगैरह सप्लाई होते हैं। आईज की बात करें तो इसमें आईज लिखा है एब्सेंट होता है, but a pair of टोमोजर्वी टोमोजवराई ऑर्गन प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, आईज एब्सेंट होता है लेकिन टोमो टोमोजवराइज ऑर्गन्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तभी तो सोचो कि अगर इसमें जितने भी स्पीसीज अभी हम देखें इसमें आईज होते ही नहीं है ना, या ओसेली होता है या फिर टर्मोजवेरी क्या होता है, ऑर्गन होता है। जस्ट ये क्या है, हमारे वाइब्रेशन से ही दूर भाग जाते हैं। ऐसा लगता है कि वो देख के भागे आपको, नहीं जी देख के नहीं भागते, जस्ट वो हमारे वाइब्रेशन को महसूस करते हैं एंड देन वो क्या है वहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं। तो यहाँ पे सिम्फाइलेंस है वो एग्जिबिट करता है कोई पिकुलर, एक पिकुलर एक बहुत ही अजीबोगरीब उनकी एक खूबी होती है। जैसे कि कॉपुलेटरी बिहेवियर की बात करें तो इसमें मेल जो है डिपॉजिट करता है one two four four fifty spermatophore, यानी एक डेढ़ सौ से चार सौ पचास स्पर्मेटोफोर डिपॉजिट करता है, which are swallowed by the, मतलब एक बार निकाल देगा मिट्टी में, देन वो क्या है वो फीमेल द्वारा क्या है स्वेलोड कर लिया जाए, यानी यानी वो क्या है जस्ट वो निगल लिया जाएगा, है ना। तो काफी अजीबोगरीब इसमें क्या है आपको देखने को मिलता है कॉपुलेशन। देन इसके बाद यहाँ लिखा है स्पेशल बक्कल पाउचेज होते हैं इसमें, है ना, जो फीमेल बॉडी में जस्ट उसमें जाके स्टोर्ड हो जाता है। एंड यहाँ पे लिखा है then she releases the egg, जब वो रिलीज कर रही होती है एग तो सिंगल गोनोपोर जो है वो लोकेटेड होता है वेंट्रल साइड सरफेस पे, है ना, फोर्थ सेगमेंट पे, और जो एग है इनका अटैच होता है सबस्ट्रेटम से, यानी वो क्या कहते हैं, आ, क्या कहते हैं सरफेस से। एंड देन स्पर्म जो है जैसे ही स्मियर्ड होता है ना, स्मियर्ड जैसे ही वो क्या होता है निकलता है, देन उसको क्या है एग्स के साथ फ्यूज हो जाता है बाय द फीमेल, है ना, फर्टिलाइज हो जाता है। देन डेवलपमेंट इसमें एनामॉर्फिक देखने को मिला है, पैर्थेनोजेनेसिस भी इसमें कॉमन है। पैर्थेनोजेनेसिस मैंने बता दिया था, बिना स्पर्म के एग क्या हो जाता है फर्टिलाइज हो जाता है। ये कॉमन है सिम्फाइलेंस में, है ना। एंड स्क्यूटिव स्क्यूटिगेलेरिया, ठीक है, ये भी आपको स्पीसीज यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है, तो यहाँ पे दो एग्जांपल देख रहे हैं, ठीक है। ये मिट्टी में पाए जाने वाले कनखजूरे जैसे हैं, लेकिन ये कनखजूरे नहीं है, अलग टाइप के स्पीसीज हैं, ठीक है। तो ये क्या, क्या लिखा है, स्कैटोगेरिया, गैरेला, ठीक है, स्क्यूटी गैरेला, स्क्यूटी गैरेला, ठीक है। देन यहाँ पे हमारा ऐसे क्यू है, ऐसे क्यू देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे, आ, जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे कह रहा है कि why is the name Uniramia gives the centipedes, millipedes and insects. Uniramia जो है वो क्यों दिया गया ने-, नेम सेंटीपेड्स को, मिलीपेड्स को, इंसेक्ट्स को, कुछ और भी तो दे सकते थे, हैं, हैं? तो ये वाला तो मैंने बताया था आपको, जस्ट उनके, अ, क्या होते हैं जो अपेंडेजेस होते हैं, अपेंडेजेस कैसे होते हैं, यूनिरेमोस होते हैं। कैसे होते हैं गाइस, <coughs> क्या होते हैं, यूनिरेमोस होते हैं, जिसके कारण उनको क्या है Uniramia में इंक्लूड किया गया है, ठीक है। अ, सर्दी से तो मैं काफी परेशान हूँ। देन उसके बाद ये जो है, अ, <clears throat> अ, तो एक ये रीजन हो गया आपका, है ना, अ, तो इसे यूनिरेमोस कहते हैं, अपेंडेजेस हो गए। देन उसके बाद सेकंड क्वेश्चन जो कह रहा है, इसमें कह रहा है कि फाइव क्लासेस के बारे में बताना है जो कि आपके सब फाइलम Uniramia में इंक्लूड किए जाते हैं। फाइव करे है ना, तो क्या क्या था आपका, चिलोपोडा, मेरे को तो याद हो गया, आपको याद हुआ, चिलोपोडा, और क्या है डाइप्लोपोडा, क्या राइटिंग है यार, डाइप्लोपोडा और पोरोपोडा, और क्या था बताइए, सिम्फाइला, फाइला, और एक और है इंसेक्टा, ठीक है। इंसेक्टा क्लास को हम आज नहीं पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। देन यहाँ पे लिखा है name the cephalic appendages of chilopods. <coughs> तो चिलोपोड्स के हमें क्या बताने हैं यहाँ पे, सिफोलिक अपेंडेजेस के बारे में बताने हैं, ठीक है, उसका क्या नाम होता है, तो बताइए क्या हो सकता है, आप सभी को याद है? तो देखिए क्या होता है उनका जो क्या हो गया तीसरा क्वेश्चन है ना, तो सिफोलिक अपेंडेजेस को बताना है। यहाँ पे देखिए पेयर ऑफ एंटीनाज होते हैं इनके पास, पेयर ऑफ मैंडिबल होते हैं और टू पेयर ऑफ मैक्सिला होते हैं। ये लिख दीजिएगा आप, ठीक है, यहाँ पे लिख दूं क्या, चलिए मैं लिख देता हूँ तीसरा, pair of mandibles, antenna, antenna भी तो होता है, पेयर ऑफ एंटीना भी होता है, एंटीना जो भी है, एंटीना आप लिख लेना सही से, और टू पेयर ऑफ क्या होते हैं, मैक्सिला होते हैं, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत। एंड उसके बाद यहाँ पे लिखा है डायप्लो सेगमेंट क्या होता है। तो डायप्लो सेगमेंट मैंने बताया था आपको क्या होता है कि जब सेगमेंट जो हो वो दो सेगमेंट क्या हो आपस में एक ही सेगमेंट में फ्यूज हो जाए कुछ इस तरीके से, तो देन वो क्या कहलाते हैं, डायप्लो सेगमेंट कहलाते हैं, ठीक है। तो जो यहाँ पे लिख सकते हैं आप, चाहो तो लिख सकते हो टू सेपरेट सेगमेंट क्या होते हैं, टू सेपरेट segment fused with each other, ठीक है, तो वो डायप्लो सेगमेंट बनाते हैं, ठीक है। बाकी आपको अच्छे से और भी ब्रीफली लिखना है तो आप क्या है बुक का सहारा ले सकते हैं और भी आप अच्छे से इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। देन यहाँ पे कुछ फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे लिखा है fused pair of maxilla, maxillipeds क्या कहलाते हैं, तो आपको याद होगा क्या था, ग्नेथोचिलेरियम, है ना, ग्नेथोचिलेरियम। देन यहाँ पे लिखा है लेगलेस फर्स्ट ट्रंक जो सेगमेंट है मिलीपेड्स का वो क्या कहलाता है, तो ये मैंने बताया था कोलम कहलाता था, कोलम। एंड यहाँ पे लिखा है peculiarity of the antenna of pauropod, क्या पिकुलरिटी है पोरोपोड की, है ना, तो ये क्या होते हैं पोरोपोड्स के एंटीना क्या होते हैं, बायरेमोस होते हैं, लिख देना बायरेमोस। देन यहाँ पे लिख देना, मतलब इसको आप पूरा लिखना जैसे भी लिख सकते हो आप। देन यहाँ पे लिखा what is the sperm transfer mechanism of in symphylans, ठीक है, सिम्फाइलेंस में क्या होता है, तो जस्ट इसमें क्या होता है स्पर्मेटोफोर क्या होता है, मैं सिर्फ ऐसे ही बता दे रहा हूँ आपको, ऐसे समझ लीजिए कि स्पर्मेटोफोर, अ, क्या होता है, मेल, मेल, अ, सिम्फाइलेंस के थ्रू निकाला जाता है, ठीक है। वो लगभग क्या कितना होता है, 120 से 150 है ना, 120 से या सॉरी 150 से लेके, अ, 450 होते हैं, ठीक है, नंबर्स में। देन वो क्या होता है, वो जैसे ही वो, उम, एक तरीके से मिट्टी वगैरह में छोड़ दिया जाता है तो स्वेलोड कर लिया जाता है, किसके थ्रू, स्वेलोड बाय निगल लिया जाता है फीमेल के द्वारा, ठीक है। देन वो अंदर में जाके एग फर्टिलाइज हो जाता है, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन एंड आंसर। आप चाहो तो इसको और अच्छे से लिखना कॉपी में, ठीक है, आपके रिवीजन में काम आएगा। आप पूरी बुक दोबारा से पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो मैंने बता दिया है। देन उसके बाद आपको ऐसे क्यों फोर करना है। देन हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो होने वाला है इंसेक्टा होने वाला है, ठीक है। क्लास 5 इंसेक्टा बहुत बड़ा क्लास है, इसलिए हम उसको अलग से एक प्र-, अ, डिफरेंट वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम इसको मर्ज नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो आई होप सो आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल को हमारे सब्सक्राइब आप कर चुके होंगे, जिन्होंने नहीं किया वो कृपया करके कर दे, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे ताकि हमारे वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। देन आप हमारे जो भी आपको क्या है क्वेरी है या फिर आपको कोई डाउट है रह गया है इसमें इस चैप्टर को लेके, ए, मतलब ये इस पार्ट को लेके, तो देन आप मेरे को क्या है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, एग्जाम टाइम है, बच्चों के काम आएगा, नॉलेज के लिए भी काम आएगा, ठीक है। हर कुछ एग्जाम के पर्पस के लिए नहीं होता, आप नॉलेज गेन करके जाएंगे तो ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, good night.